हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? मैं अजय सिंह एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे नव वर्ष नवीनतम वर्ष 2022 की पहली जनवरी की पहली कक्षा में। तो बच्चों, मेरी तरफ से आप सभी प्यारे बच्चों को प्यार भरा नमस्कार, आदर, सलाम और नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं आपको और आपके पूरे संपूर्ण परिवार को। ठीक है बच्चों, चलिए तो कौन-कौन है जो मेरे साथ जुड़ गए हैं मुझे बताएंगे प्लीज़। क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छी तरह से। चलिए तो आज देखिए, जैसा कि आपको ज्ञात है, नव वर्ष है, नया दिन है, नई सुबह है। ठीक है, हर बार भी सुबह आती है, लेकिन नया वर्ष नए दिन के साथ कुछ ना कुछ अच्छा लेकर आता है, कुछ ना कुछ यूनिक लेकर आता है। ठीक है, चलिए तो सबसे बात कर लेते हैं। सबसे पहले रेनू बात करें, रेनू वर्मा गुड आफ्टरनून बेटा, very good afternoon. Neha Rani, Divya Dularia, Swechha happy new year, happy new year बेटा, हैप्पी न्यू ईयर मंजीत कंजोरिया, नए साल मुबारक, आपको भी मुबारक हो। गुड आफ्टरनून गणेश चौधरी, कैफ अंसारी कैसे हो? बहुत बढ़िया। Chitra Dubey happy new year बेटा, हैप्पी न्यू ईयर चित्रा बेटा, हैप्पी न्यू ईयर। काफ कैफ अंसारी जी हैप्पी न्यू ईयर। सभी मेरे प्यारे बच्चों को मेरा प्यार भरा नमस्कार एक बार फिर से, और wish you a very very happy new year to all of you guys. तो करना क्या है, इस बार की तैयारी और ज़ोरदार होगी हमारी, क्योंकि NEET की सीट इस बार होगी हमारी। समझ रहे हैं ना बात को? यानी कि करना क्या है, करना बस इतना सा है कि मन लगाना है और 2022 में होने वाले एग्जाम को क्या करना है, क्रैक करना है। किसके साथ में? हमारे साथ में। तभी तो हमारा स्लोगन है Unacademy है तो पॉसिबल, यानी कि लेट्स क्रैक इट. तो क्रैक तो करना ही है। चलिए बच्चों, तो काफ़ी बातें हो गई हैं। आ, सोहन लाल शर्मा हेलो बेटा, Akshay Sharma happy new year बेटा, हैप्पो happy new year, happy new year. चलिए तो 12 बच्चे कनेक्टेड हो चुके हैं, और बच्चे कहाँ हैं यार, अपन तो काफ़ी दिनों बाद मिल रहे हैं। हैं जी, थोड़ा सा गैप हो गया था। डॉक्टर फैमिली शिवानी केलवा हेलो बेटा, hello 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 hello. चलिए तो भाई नए साल की शुरुआत हो चुकी है और आज हम बात करेंगे कुछ नए की, यानी कि अगर हम बात करें, हम बात करेंगे प्राणियों में संरचनात्मक संगठन में। हम सबसे पहले चर्चा करने वाले हैं बच्चों, जो हमारा बचा हुआ भाग था वो था केचुआ। ठीक है, तो केचुआ का आप सबने देखा है, केचुए को आप जानते हैं। ठीक, चलिए तो बन जाते हैं इसी के साथ में और आगे बढ़ जाते हैं बच्चों। तो जैसा कि आपको ज्ञात है, तो जो बच्चे मुझे जानते हैं उनको मेरे बारे में पता है, जो हमसे नए जुड़े हैं उनको अपने बारे में बता देता हूँ। ठीक है बेटा, मेरा नाम अजय सिंह है, मैंने स्नातक अर्थात बी फार्मेसी की है Rajasthan university of health science Jaipur से। NEET कोच हूँ, मोटिवेशनल स्पीकर हूँ। NEET शिक्षा में आठ वर्षों का अनुभव है, विगत आठ वर्षों में लाखों विद्यार्थियों को उनके लक्ष्य को प्राप्त करने में सक्षम कर चुका हूँ। ठीक है, चलिए तो आप हमारे साथ हमारे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जो कि है हमारा Unacademy NEET विजय का चैनल। यहाँ पर आपको सभी प्रकार की जो अध्ययन सामग्री है, ये अध्ययन सामग्री आपको प्राप्त हो जाती है। ठीक है, समझ गए मेरी बात को? अध्ययन सामग्री प्राप्त होती है जिससे आप अपनी पढ़ाई को और अच्छे से कर सकें और आप उनको नोट्स को या नोट्स के रूप में इनको प्राप्त कर सकते हैं, प्रिंट आउट के रूप में, पुस्तक के रूप में भी तैयार कर सकते हैं और अपनी डिवाइस के अंदर भी स्टोर या सेव कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए दो प्रकार के सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं, आइकॉनिक की और प्लस की। तो जैसा कि आपको पता है आइकॉनिक में कुछ ना कुछ तो यूनिक होता है, व्यक्तिगत मार्गदर्शन प्राप्त होगा, शीर्ष परीक्षा विशेषज्ञों के आमने सामने परीक्षण विश्लेषण होगा, द्विसप्ताह की योजनाओं के साथ में अध्ययन योजन करता होंगे, अध्ययन सामग्री आपको प्राप्त हो जाएगी आपके गंतव्य स्थान तक जहां तक आप विराजते हैं। और अगर प्लस की बात करें तो असीमित लाइव क्लासेस आपको देखने को मिलती है, साप्ताहिक टेस्ट आपको देखने को मिलते हैं, संरचित पाठ्यक्रम मिलता है और असीमित पहुंच के साथ आप दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर इनका भरपूर आनंद ले सकते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए तो अगर सब्सक्रिप्शन की बात करते हैं हम तो यहाँ पर आप अजय सिंह जी का कोड इस्तेमाल करके 10% की जो अतिरिक्त छूट है वो आप प्राप्त कर सकते हैं, ताकि आप क्या कर सकें, आगे बढ़ सकें और यहाँ पर सब्सक्रिप्शन भी ले सकें आपका प्लस का और यूजी का। ठीक है, neet ug के लिए प्लस का और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन। क्लियर है बच्चों? चलिए तो resolve 2022 conquer your goal this year, तो गेट 22% ऑफ। अभी आपको एक तारीख से लेकर 3 जनवरी तक आपको 22% की छूट मिल रही है बच्चों यहाँ पर Unacademy के सब्सक्रिप्शन पर। तो इस मौके को जाने ना दें, 6 महीने का सब्सक्रिप्शन तो कम से कम बनता ही बच्चों, इतना तो करना ही है। ठीक है, तो आप 22% यहाँ पे ऑफ मिल रहा है तो आप इसको जरूर ग्रैब करें। कोड इस्तेमाल करें मेरा अजय सिंह जी, या आप इस्तेमाल कर सकते हैं यहाँ पर शेर शाह। ठीक है, दोनों कोड आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आपको यहाँ पर 10% की जगह कितना मिलेगा, 22% आपको यहाँ पर ऑफ मिल जाएगा। तो कोड क्या यूज करना है, अजय सिंह जी या फिर शेरशाह यूज करना है। ठीक है बच्चों, चलिए Unacademy prodigy talent reward examination है बेटा, stand chance to win education for life. ठीक है, एजुकेशन फॉर लाइफ समझ रहे हो, पूरी लाइफ के लिए, यानी कि 23 जनवरी को होने वाला है, 10 बजे होगा। आपको पार्टिसिपेट करना है 7th class के लिए, 8th class के लिए, 9th के लिए, 10th के लिए। तो अपने छोटे भाई बहनों को भी बता दीजिएगा, आईआईटी हो, जेईई हो या neet ug हो, सभी के लिए एक्साइटिंग स्कॉलरशिप मिलने वाली है, रिवॉर्ड्स हैं, कंप्लीट होंगे ऑल इंडिया लेवल पे ये सब कुछ। ठीक है, तो आपको पार्टिसिपेट करना है, अपने छोटे भाई बहनों को भी करवाना है। ठीक है, एक्साइटिंग रिवॉर्ड्स मिल रहे हैं, हम आपको बता चुके हैं। रैंक 1 को मैकबुक एयर मिलेगी, रैंक 2 टू 3 को एप्पल आईफोन्स मिलेंगे, रैंक 4 टू 5 को एप्पल आईपैड्स मिलेंगे, रैंक 6 टू 40 को अमेजन इको डॉट मिलेंगे एंड रैंक 41 टू 100 अमेजन वाउचर्स तो मिल ही जाते हैं। तो देखिए 100% स्कॉलरशिप का स्लेब भी है, है ना। फर्स्ट टू 10 में 11 टू 25 को 75% मिलेगा, रैंक 26 से 100 में 50%, रैंक 101 से 225% और रैंक 201 से 500 को 15% तो मिल ही जाता है। तो बच्चों कहीं ना कहीं तो स्टैंड कर ही जाओगे। ठीक है, शेड्यूल आपके सामने है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं कक्षा 7 से 8 के लिए और फिर neet ug ट्वेल्थ क्लास से ड्रॉपर्स के लिए भी पूरा एक टाइम टेबल आपको दिया गया है, तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ठीक है, और साथ ही साथ आप यहाँ पर जो है इसको कंप्लीट कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, तो 23 जनवरी को, 29 जनवरी को, 6 फरवरी को और 13 फरवरी को ये चार टेस्ट आपके कंडक्ट होंगे। टाइमिंग क्लासेस के हिसाब से आपके सामने गिवन है, दिया हुआ है, इसका स्क्रीनशॉट आप जरूर से जरूर ले लें। ठीक है बच्चों, चलिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है 10,000 क्वेश्चन फॉर NEET 2022 के लिए स्टार्ट हो रहा है पाँच जनवरी से। रणनीति बैच स्टार्ट हो रहा है 2022 का आपका 5 जनवरी से। NEET टॉपर्स बैच स्टार्ट हो रहा है यहाँ पर 5 जनवरी से। और निश्चय फॉर NEET 2022 आपके लिए हो रहा है यहाँ पर 7 जनवरी 2022 से। ठीक है बच्चों, चलिए तो आज के डाउट का फीचर आप जानते हैं, करना क्या है भाई, पिक्चर अपलोड करनी है, अपने किसी भी डाउट की क्रॉप करना है, लैंग्वेज सेट करनी है और सीधे क्या करना है, एडुकेटर को सेंड कर देना है, ताकि आप क्या कर सको भाई, अपने डाउट का आप आंसर पा सको। समझ रहे हैं मेरी बात को? चलिए तो आज के doubt feature is available on Unacademy website for all our learner in NEET UG. तो अब वेबसाइट के थ्रू भी आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर अपना जो डाउट है, अपनी परेशानी है, उसको पोस्ट कर सकते हैं, जहाँ पर हमें हमारे अनुभवी शिक्षक जो हैं वो आपके इंतज़ार में हैं, यानी कि आपके प्रश्नों के इंतज़ार में हैं, ताकि वो उत्तर दे सकें आपको वीडियो सॉल्यूशन के माध्यम से। ठीक है बच्चों, चलिए तो NEET UG combat again started है, 11 के लिए कक्षा, 12 के लिए और 13 के लिए 45 मिनट का होगा, 28 क्वेश्चन होंगे। सेपरेट कॉन्टेस्ट है क्लास 11th के लिए, 12th के लिए और 13th और ड्रॉपर्स के बच्चों के लिए। ठीक है, तो ये आपको पार्टिसिपेट करना ही करना है। कोड का इस्तेमाल करना है आप सबको पता है, हर महीने हो रहा है, लगातार हो रहा है, पार्टिसिपेट करते रहना है। अजय सिंह जी का कोड यूज कर लेना है। ठीक है, now combat is now on web, तो वेब पर भी ये अब उपलब्ध है। चलो बच्चों, मैं आपका ज़्यादा समय ज़ाया नहीं करता हूं। अब हम चर्चा कर लेते हैं किसके बारे में, प्राणियों में संरचनात्मक संगठन के बारे में। तो ये हमारा महत्वपूर्ण अध्याय था, एनिमल टिश्यू की हमने बात करी थी। अब इसमें कुछ जो प्राणी आते हैं जिन पे महत्वपूर्ण प्रश्न बन जाते हैं और आपसे पूछ लिया जाता है, तो इस बारे में हमें यहाँ पर चर्चा करनी है। ठीक है, चलिए तो भाई सभी बच्चों को एक बार फिर से मेरा बेस्ट विशेष मेरी तरफ से इस साल के लिए आपके, आप लोग खूब हंसें, खेलें, कूदें, फूलें, फलें और अपनी NEET की सीट को ग्रैब कर लें, उसको पालें। बस यही हमारा एक लक्ष्य है और इसी लक्ष्य के साथ में हम आपके साथ इस दुनिया के सबसे बेहतरीन मंच की बात करूं तो इंडिया का तो सबसे बेहतरीन मंच है, मैं तो कहूँगा दुनिया का सबसे बेहतरीन मंच है Unacademy, जहां पर आपको मिलती है ऐसी शिक्षा जिसके आप सच में हकदार हैं। चलिए बच्चों, तो हम चर्चा कर रहे हैं आज प्राणियों में संरचनात्मक संगठन में। सबसे पहले हम बात करेंगे बच्चों यहाँ पर किसके बारे में, हम बात करेंगे यहाँ पर हमारे केंचुए के बारे में। किसके बारे में बच्चों? केंचुए, जिसको हम बड़े प्यार से क्या बोलते हैं, अर्थवॉर्म भी बोलते हैं। ठीक है, आती है बात समझ में? बिल्कुल बेटा, इस ईयर क्या बिल्कुल एनसीईआरटी को क्रैक करना है। एनसीईआरटी तो बेटा आपको कोड करके मैं डिकोड कर ही रहा हूं ना, तो परेशान काहे होते हो? परेशान नहीं होना है, परेशानियों का हल हमारे पास है। आई बात समझ में? तो भाई नए साल का आगाज है तो जोश बना के रखो, जोश बना के रखो बस। ठीक है, चलिए 16 बच्चे कनेक्टेड है, पता नहीं क्यों भाई, मुझसे कोई नाराजगी है क्या? सिर्फ 16 बच्चे कनेक्टेड है, ऐसा क्यों, इतनी नाइंसाफी? अरे यार ऐसे ना किया करो रे, ऐसे ना किया करो। हाँ, इतनी नाइंसाफी भाई क्यों, कोई बताना चाहेगा? किसान का दोस्त है केचुआ, बिल्कुल बिल्कुल मंजीत साहब, किसान का तो दोस्त होता ही है केचुआ, क्योंकि मृदा के अंदर पाया जाता है, मिट्टी को उथल पुथल करता है, उर्वरकता को बढ़ाता है, उपजाऊपन को बढ़ाता है और खाद के रूप में भी काम में आता है। मछलियां भी पकड़ी जाती हैं इसको खाना बनाकर, क्योंकि मछलियां भी इसको लालायित होकर खाती हैं। समझ गए मेरी बात? है छोटा सा लेकिन काम बहुत बड़ा है। और अगर इसके शरीर की संरचना की बात करें तो बस अपने जहन में केंचुए को बिठा लेना, अपने नज़रों के सामने केंचुआ रख लेना और उसको बस देखते जाना और समझते जाना, सब कुछ समझ में आ जाएगा, क्योंकि रटने का तो हम काम करते ही नहीं हैं। आई बात समझ में? ठीक है, बिल्कुल। वृत्तिका राय, हेलो बेटा, happy new year, very wish you a very happy new year sir. चलो बेटा हैप्पी न्यू ईयर बना रहे हैं, हैप्पी न्यू ईयर बनाना है हमें NEET की सीट के साथ। इससे बढ़िया अगर कोई साल हमारे लिए बन जाए ना तो मैं नहीं मानता। NEET की सीट हाथ में होगी ना, इससे बढ़िया साल हमारे ज़िंदगी में और कभी नहीं हो सकता। समझ रहे हैं मेरी बात को? चलो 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 ठीक है बेटा। दिनेश मंडोलिया जी भी आ चुके हैं। चलो भाई अब शुरुआत करते हैं किसके भाई, केंचुए के। देखो नाम से कंफर्म है केचुआ। अब देखो केचुआ क्या होता है भाई, केचुए के अगर हम शरीर को देखें तो शरीर कैसा होगा भाई, लाल भूरे रंग का शरीर होता है। कैसा होता है केचुए का शरीर की बात करें तो केचुआ लाल भूरे रंग का होता है। कैसा होता है? लाल भूरे रंग का होता है। तथा ये कैसा है, एक अकोशिकीय प्राणी होता है। यह अकोशिकीय प्राणी होता है। कैसा प्राणी है ये? अकोशिकीय प्राणी है। अच्छा, मिलता कहां पर है? देखो हमें पता है सब, बस आप सबको सब कुछ पता है, लिखते जाइएगा समझते जाइएगा। कहां पर भाई? यह हमें नम स्थानों पर देखने को मिलता है, नम स्थानों पर पाया जाता है। ठीक है, जैसे हम किसकी बात करते हैं, हम नम मृदा की बात करते हैं, अर्थात सॉइल की बात करते हैं, या फिर मेरी मिट्टी, है ना, तो मेरे देश की मिट्टी में पाया जाता है, नम मृदा में होता है। ठीक है, नम मृदा में होता है। और कहां निवास करता है भाई? यह ऊपरी सतह पर निवास करता है, ऊपरी सतह पर निवास करता है, यानी कि मृदा के तो नीचे और मृदा के नीचे की तो ऊपरी सतह होती है ना, उस पर ही क्या करता है, ये अपना घर बनाता है, निवास करता है। इसलिए हम थोड़ी सी अगर मृदा को खोदते हैं, मिट्टी को खोदते हैं, तो जो केंचुआ है ये निकल कर आ जाता है। ठीक है, समाज बात को समझ रहे हो ना, इस तरह से। चलो, तो अब अगर इसकी बात करें तो ये क्या है भाई, इसमें मुख्य रूप से पाई जाने वाली प्रजाति की अगर हम बात करें, भाई केंचुआ तो हमने मिट्टी से निकाल लिया, अब इसमें पाई जाने वाली प्रजाति की अगर हम बात करें तो शैतान का बच्चा, अस्सलाम वालेकुम सर, वालेकुम अस्सलाम, गॉड thank God आप आ गए, love your study, thank you बेटा, thank you. मैं कहीं गया नहीं था एक्चुअली, है ना, तो बस ये था, मुझे लगा था कि भाई नए साल में कुछ ना कुछ अच्छा होना करना चाहिए, तो क्यों ना थोड़ा सा एक एंजॉयमेंट हो जाए, तो वो वाली बात थी बेटा। मैं गया कहीं नहीं था, मैं यहीं पर हूँ, आप लोगों के साथ हूँ, आप लोगों का प्रेम मिला हुआ है, बहुत है मेरे लिए, बस। ठीक है, चलिए, तो भाई नम स्थानों पर पाया जा रहा है, ऊपरी सतह पर पाया जाता है। अब इसकी अगर हम प्रजाति की बात करें, इसमें मुख्य प्रजाति कौन कौन सी होती है भाई? एक तो किसकी बात करते हैं हम, फेरेटिमा, ठीक है, एक तो फेरेटिमा और दूसरी होती है लम्ब्रिकस, लम्ब्रिकस, ठीक है। तो ये जो प्रजातियां हैं इसके अंदर पाई जाती है। मुख्य रूप से अगर हम बात करें तो फेरेटिमा और लम्ब्रिकस है, यही होती है। ठीक है, आई बात समझ में। चलो अब देखो इनका शरीर कैसा है। केंचुए को आप बिठाओ, ठीक है, तो कुछ इस प्रकार से हम मान लेते हैं भाई ये कैसा होता है, ये केंचुआ इस प्रकार से संरचना होती है केंचुए की। ये लीजिए साहब, ये, ठीक है, तो ये केंचुए की संरचना है। अब ये केंचुआ आपको किस प्रकार से दिखाई दे रहा है भाई, दिखाओ। ये मैंने एक केंचुआ बना दिया, ठीक है। अब इस केंचुए की संरचना को देखो आप कैसा दिखाई दे रहा है भाई, ये लंबा होता है, शरीर लंबा है इसका, तो क्या लिखेंगे, इसका शरीर लंबा होता है, पहला बिंदु, इसका शरीर लंबा होता है, ठीक है। दूसरी चीज तो याद रखने लायक है क्या भाई, यह 100 से 120, ठीक है, 100 से 20, 120 समान समखंडों में बटा होता है। ठीक है बच्चों, तो देखो मैंने एक केचुआ बना दिया। अब ये कैसा है, लंबा दिखाई दे रहा है, शरीर लंबवत है इसका। 100 से 120 समान समखंड इसके अंदर उपस्थित होते हैं और उन्हीं के भीतर क्या होता है, ये बटा हुआ होता है। ठीक है, चलो अब देखो इसके अगर पृष्ठ सतह की बात करें तो इसमें पृष्ठ तल पर भाई क्या दिखाई देता है आपको, देखो पृष्ठ तल की बात करें तो पृष्ठ तल कैसा है, गहरी रेखाएं पाई जाती हैं। पृष्ठ तल पर ये जो रेखाएं बनाई है मैंने इस तरह से, पृष्ठ तल पर गहरी रेखाएं पाई जाती हैं। किस प्रकार से, चलो एक अलग रंग से हम इसको थोड़ा सा बना लेते हैं। तो ये मानो आप ये रेखाएं इस प्रकार से, ये ठीक है, ये इस प्रकार से क्या होती है, गहरी रेखाएं जो हैं इस पर पाई जाती हैं, इस प्रकार से देखो आप। ठीक है, तो इस क्या बोल दिया हमने भाई, इस पे जो है गहरी रेखाएं पाई जाती हैं। ठीक है, अब ये जो गहरी रेखाएं होती है उनको क्या बोलते हैं, पृष्ठ रक्त वाहिका बोलते हैं। क्या है ये, हो गई पृष्ठ रक्त वाहिका। ठीक है, वो अधर पे क्या होते हैं, छिद्र पाए जाते हैं। वह अधर की ताल की बात करें, अधर तल पर छिद्र पाए जाते हैं। आती है बात समझ में? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फेरेटिमा लिम्ब्रिकस होता है बेटा, हम बात कर चुके हैं, बस मजे से पढ़ते जाओ, कुछ नहीं करना आपको इसके अलावा। ठीक है, तो भाई हमने देख लिया तहरे गहरे तल पर इसकी में जो होती हैं रक्तवाहिकाएं की उपस्थिति, अधर तल पर क्या होते हैं बेटा, छिद्र पाए जाते हैं। इसी कारण क्या होता है, इन्हें पृष्ठ तल पर विभेदित किया जा सकता है। इसी कारण, इसी कारण इन्हें पृष्ठ तल पर विभेदित किया जा सकता है। समझ करते हो, यानी कि सेगमेंटेड की बात कर रहे हैं, इनको विभाजित किया जा सकता है कि नहीं, कि इनमें क्या मिलेगा, सेगमेंटेशन देखने को मिल जाता है। आती है बात समझ में? ठीक है, चलो क्लियर, आगे बढ़े। अब देखो, अब किसकी बात करें भाई, अगर इसके मुख की हम चर्चा करें तो मुख पे क्या होगा भाई, इसका जो अग्रभाग होगा उस पे क्या होगा, मुख उपस्थित होगा। ठीक है, तो अग्रभाग में क्या है, इसमें अग्रभाग में क्या होगा, मुख होगा। अग्रभाग में क्या होगा भाई, अग्रभाग में इसमें मुख होगा। और कैसा होगा, एक तरह से बात करें तो आ, मुख होगा, या इसको हम क्या बोलते हैं, इसमें पुरोमुख भी बोलता है। क्या होता है, पुरोमुख। इसमें क्या होता है, पुरोमुख, यानी कि इसको हम क्या बोलते हैं, प्रोसोमियम बोलते हैं, प्रोसोमियम बोलते हैं।
उपस्थित होता है, उपस्थित होता है, ठीक है। अग्रमुख बोलते हैं या प्रोसोमियम बोलते हैं। तो ये क्या होता है, आगे की तरफ में है, इसके अग्रभाग में यह उपस्थित होता है। आई बात समझ में, क्लियर है यहां तक? बिल्कुल, प्रोसोमियम उपस्थित होता है, ठीक है। अब देखो इस प्रोसोमियम की अगर हम बात करते हैं तो इस पूर्व मुख में क्या होती है, कुछ पालीनुमा संरचनाएं पाई जाती है। तो इस पुरोमुख में कुछ पालियां बनी हुई होती है, ठीक है, पालीनुमा संरचना पाई जाती है, ठीक है। कैसे होती है, पालीनुमा संरचना होती है, ठीक, जो कि क्या करती है, इनके मुख को ढकने का कार्य करती है, जो कि इनके, जो कि एक सेकेंड बच्चों, जो कि इनके मुख को क्या करती है भाई, ढकने का कार्य करती है। आई बात समझ में? तो कुछ इस प्रकार से देखो आप, ये ऐसे संरचना होती है, ठीक है। ये हम वलय बना देते हैं इस प्रकार से, ये लीजिए आप, ये ये इस प्रकार से, ये इस प्रकार से, ये। तो इसको मुंह के ढकने के लिए क्या होती है, कुछ पालीनुमा संरचनाएं इसमें पाई जाती है जो कि इसके मुख को क्या करती है, ढकने का कार्य करती है, ठीक है। और इसमें एक प्रकार का क्या पाया जाता है, फानन पाया जाता है, ठीक है। तो एक प्रकार का ये ऐसे फानन होता है। तो हम क्या लिखते हैं कि इसमें एक प्रकार का फानन या फालन भी बोलते हैं, ठीक है, फानन या फालन पाया जाता है, ठीक है। क्या पाया जाता है, फालन पाया जाता है, जो क्या करता है, इसको रेत में, जो कि इसे रेत व मृदा में गति के लिए सहायक होता है, गति के लिए या फिर सरकने के लिए, सरकने में सहायता करता है। आई बात समझ में? ठीक है, हाँ बिल्कुल बेटा, ये है ना कई खंडों में अर्थात चैम्बर्स में ये बटा हुआ था। अभी एक एक बात करेंगे, बस आप अपने सामने रख लो भाई, आप अपने सामने या तो एनसीईआरटी का डायग्राम रख लो बच्चों, या फिर आप बस एक केंचुए को इमेजिन कर लो। बस हम इमेजिन करते करते हम उसके बारे में लिखते जा रहे हैं, हम कुछ नहीं रटते, रटना तो हमें कुछ है नहीं।
ठीक है, कुछ एक शब्द होते हैं जो आपको याद करने के होते हैं, जब आप संरचना पढ़ेंगे इसकी तो संरचना में सब लिखा हुआ आ जाएगा, तो उसको आपको ध्यान रखना है। भाई अग्रभाग में मुख्य भाग की बात करते हैं और इसमें क्या होता है भाई, प्रोस्मियम होता है यानी कि पूर्वमुख भाग होता है, और इसमें कुछ पालीनुमा संरचनाएं होती है जिनको हमने क्या बोला, उसमें यहां पर हमने इनको बोल दिया क्योंकि ढकने का कार्य करती है। ठीक है, तो एक प्रकार से ढकने का कार्य करी। और इसमें क्या होता है, एक फानन पाया जाता है, एक उभार कह दो आप, तो वो क्या करता है, इसको मिट्टी जो खोद के अंदर घुसता है ना उसमें सहायता करता है। समझ गए मेरी बात को? तो उस तरह से ये काम करता है, जो कि रेत व मृदा में इसको सरकने में सहायता करता है। ठीक है, अब इसके मुख के शरीर नीचे के भाग की बात करें तो ये क्या होता है, खंडों में विभाजित होता है। तो यह खंडों में विभाजित होता है। ठीक है, यानी कि किसकी बात करें भाई, सेगमेंट में सेगमेंटेशन पाया जाता है। ठीक है, और देखो आप कैसे रिंग की तरह होता है ना, बिल्कुल जैसे रिंग लगी रहती है ना, उस प्रकार से जो है बच्चों इसके अंदर रिंग्स की तरह ये सेगमेंटेड होता है। ठीक है ना, और इसमें लगभग हम बात करें तो कितने, हमने भी बात करी थी 100 से 120 खंड इसके अंदर पाए जाते हैं। कितने पाए जाते हैं? 100 से लगभग 120 जो खंड हैं इसके भीतर पाए जाते हैं। आई बात समझ में, है ना? बिल्कुल Rajkumar Karoria ji, hello, happy new year बेटा। दिनेश मंडल जी, बहुत आसान लग रहा है समझना सर। चलो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों, आपका आसान ही करना है भाई, रटना कुछ नहीं है ना। मैंने कहा कि आपसे केंचुआ रख लो सामने, बस इमेजिन कर लो आपके सामने केंचुआ रखा है और आंख बंद करो, फिर लाइन लिख लो, जो मैं बता रहा हूँ करते जाओ, कुछ नहीं याद, कुछ नहीं रटना पड़ेगा, समझ गए? तो भाई खंड कितने हैं? लगभग 100 से 120 खंडों में ये विभाजित होता है। तो हमने मुख की बात कर ली। देखो पांच चीजें याद रखो मोटी मोटी सी। पहली चीज तो ये कि भाई लाल भूरे रंग का होता है, मिट्टी में पाया जाता है, नम सतह पर मिलता है, पहली चीज याद हो गई। दूसरी चीज की बात करें भाई, इसकी अगर प्रजाति की बात करें तो किसकी, फेरेटिमा और लम्ब्रिकस हो गया। ठीक है, तीसरी चीज की बात करें तो ये क्या होता है, खंडों में विभाजित होता है, 100 से 120 खंड पाए जाते हैं। चौथी हम बात करें तो इसके जो अधोमुख भाग होता है इसमें क्या होता है, इसमें पूर्वमुख भाग यानी कि प्रोसोमियम उपस्थित होता है। ठीक है, और इस प्रोसोमियम पे क्या होती है, कुछ पालीनुमा संरचनाएं उपस्थित होती है, जिनको हमने क्या बोला यहाँ पर, इसके मुख को ढकने का कार्य करती हैं। और इसी में क्या होता है, एक फानन यानी कि एक संरचना और मान लो उपस्थित होती है, वो क्या करती है भाई, इसको रेत में मिट्टी में जब ये घुसता है अंदर तो इसको सरकने के अंदर मदद करती है। ठीक है, तो ये चीजें हमने समझ ली। बताओ इसमें कुछ रटना पड़ा? नहीं रटना पड़ा। क्लियर है, आ गई बात समझ में? ठीक है, अब चलो आकार भी, आकारिकी में कैसे थे ये? यह आकारिकी में लंबे थे, आकारिकी में लंबे होते हैं, ठीक है। तथा इनमें क्या पाए जाते हैं, इनमें शूक पाए जाते हैं। इनमें क्या पाए जाते हैं बेटा, शूक पाए जाते हैं। अब इस शूक को समझ लेना, ठीक है। ये जो शूक होते हैं, या सीटी बोल दो, शूक बोल दो, तो ये शूक क्या करते हैं, इसको गमन में सहायता करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं, इसमें जो शूक होते हैं ये क्या करते हैं, इसके वलयनों में उपस्थित होते हैं। किसमें होते हैं, इसके वलयनों में ये शूक पाए जाते हैं। तथा यह वलय मतलब ये जो रिंग दिख रही है ना आपको, इनको वलय बोलते हैं बेटा। इन वलयनों में उपस्थित होते हैं, उपस्थित होते हैं, ठीक है। और ये क्या करते हैं, एक प्रकार से हम बात करें तो ये गति प्रदान करते हैं। अब देखो यहाँ पे अगर चित्र की संरचना की बात करें हम तो क्या होता है, यहाँ पर शुक्र जो उपस्थित होंगे और शरीर कैसा होता है, इनका खंडों में बटा हुआ होता है, ठीक है। और शरीर का पहला खंड कौन सा है भाई, मुख खंड होता है। अब देखो आप यहाँ पर इस चित्र को समझिएगा, ये किसका भाग है बेटा, ये इसके मुख का भाग है, ठीक है। और यहाँ पे किसकी बात करिए, पूर्वमुख है। अब देखो यहाँ पर क्या देखो, ये प्रोस्टोमियम उपस्थित है, ठीक इस तरह से। ये देखो ये भाग पूरा दिखाई दे रहा है आपको, हमने इसकी बात करी थी, ये प्रोस्टोमियम है। इसको क्या बोला, ये जो प्रोस्टोमियम है ये क्या होता है, एक तरह से इसको ढके हुए रहता है, ठीक है, इसके मुख्य के भाग को, ठीक। और यहाँ पर क्या होती है, ये पेरिस्टोमियम उपस्थित है। तो ये देखो ये वलय, ये आपको भाग दिखाई दे रहे हैं वलय के, ये रिंग बनी हुई है, ठीक है, ये देखो ये रिंग बनी हुई है, ठीक। तो इनको क्या बोलते हैं, इनको हम शूक वलय बोलते हैं। क्या बोलते हैं इनको, शूक वलय बोलते हैं। और परिपक्व क्रम में बात करें तो इसमें क्या होती है, जो पट्टियां होती हैं वो गहरेदार पट्टियां इनके अंदर उपस्थित होती हैं। समझ रहे हैं बात को, ठीक है। तो देखो बेटा, तो ये कैसे हैं, लगभग हम कितनी बात करी थी हमने, लगभग 100 से 120 खंडों में बटे हुए होते हैं। खंडों में क्या होते हैं, यह बटे होते हैं, ठीक है। कैसे होते हैं, 100 से 120 खंडों में यह बटे हुए होते हैं। क्लियर है, आई बात समझ में। चलो अब देखो यहां पर ये मुख से नीचे के खंड 1 2 3 4 ऐसे गिनते जाइए। तो इस खंड में नीचे की तरफ आपको जो ये संरचना दिखाई दे रही है, इसको हमने क्या बोला, क्लाइटेलम बोला। ये जो क्लाइटेलम होता है ये क्या होता है, एक तरह से क्या बोलते हैं इसको, ग्रंथिक उतल उतक जो है इसके अंदर उपस्थित होते हैं। और ये जो ग्रंथिल उतक है, एक तरह से बात करें तो यहाँ पे खंडों को, इसको हम क्या बोलते हैं, पर्याणिक या क्लाइटेलियम भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको, हम पर्याणिक भी बोलते हैं। हिंदी में इसको पर्णिक बोलते हैं और इंग्लिश में इसको क्या बोलते हैं, एक तरह से क्लाइटेलम बोलते हैं, ठीक है। तो इसमें भी क्या होता है, इसमें जो शरीर है इसमें तीन भागों में बटा हुआ होता है। ये देखो आप, ये देखो आप, दिख रहा है आपको, एक भाग ये, दो भाग ये, तीन भाग ये, ठीक। तो ये पहला भाग हो गया, ये दूसरा भाग हो गया, ये तीसरा भाग हो गया, इस तरह से। तो इसमें भी क्या होता है, ये तीन भागों के अंदर बटा हुआ होता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, तीन भागों में बटा होता है। देखो आप, तीन भागों में बटा होता है, ठीक है। पहले भाग की हम बात करें तो पहले भाग को हम क्या बोल देंगे, अग्रपर्णिका।
अग्र पर्णिका, ठीक है। दूसरे भाग की हम बात करें, दूसरा क्या हो जाएगा? पर्णिका, ठीक है। और तीसरी को बात करें, तीसरा क्या हो जाएगा? पश्चिम पर्णिका। बेटा बात समझ में आ रही है भाई? आ रही है या नहीं आ रही है ये बताओ, जल्दी से जवाब दे दो कि आ रही है या नहीं समझ में आ रही है। तो ये क्या है? खंडों में बटा हुआ होता है। कैसा है? खंडों में बटा होता है। कैसा बटा हुआ है? खंडों में बटा हुआ है, ठीक है। चलो तो ये देखो, मुख क्या होता है? मुख तो नीचे की तरफ होता है, जहां से क्या करता है ये? मृदा को खाता है, और मृदा में से क्या है, अपने जो भोजक उसके जो भोज्य पदार्थ हैं उनको वहां यहीं से मुख के द्वारा एकत्रित करता है, ठीक है। तो ये मान लो कि आप होती है ना ड्रिल मशीन टाइप, समझ रहे हो? तो देखो ये क्या है, आगे ड्रिल मशीन के जैसे इसका मुंह है, है ना, इसको क्या करता है, मिट्टी के अंदर ये ड्रिल करता जाता है, और नीचे की तरफ क्या है, इसके अंदर ये मुख होता है। तो ये अंदर जो है ड्रिल करते करते क्या करता है, गति प्राप्त करता है, यानी कि सरकने में इसको मदद करवाता है। आई बात समझ में? ठीक है, चलो क्लियर बेटा। अब ये सेगमेंट होते हैं, ये कहां से, मुख से लेकर कहां तक होते हैं, ये गुदा के भाग तक होते हैं, यानी कि एनस तक यह खंड जो है उपस्थित इसके अंदर होते हैं, ठीक है। चलो तो अब पहला खंड की इसकी बात कर ली, पहला खंड कैसा हो गया, मुख खंड हो गया, ठीक है। अब अगर हम बात कर रहे हैं एक परिपक्व कृमि के अंदर, ठीक है, तो ये मान लो ये परिपक्व कृमि है, ठीक है। तो इस परिपक्व कृमि में बात करें तो कैसी होती है, एक चौड़ी व ग्रंथिल गोलाकार पट्टी पाई जाती है। तो ये देखो आप, क्या है ये, चौड़ी गोलाकार पट्टी, कैसी है ये भाई, चौड़ी गोलाकार पट्टी पाई जाती है, ठीक है। इस चौड़ी गोलाकार पट्टी को हम क्या बोलते हैं, एक तरह से बात करें तो ये जो गोलाकार पट्टी होती है क्या होती है, ग्रंथिल पट्टी भी बोलते हैं इसको हम, क्या बोलते हैं, ग्रंथिल पट्टी भी बोलते हैं। तो ये ग्रंथिल पट्टी है जो कि क्या होती है, चौदहवें व सोलहवें खंड को घेरे हुए होती है। यह चौदहवें व कौन से, सोलहवें खंड को, खंड को घेरे रहती है, गहरे रहती है, ठीक है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, इसमें ग्रंथिल होता है क्या, इसको हमने क्या बोला यहाँ पे, क्लाइटेलम के नाम से इसको हम जानते हैं, ठीक है। तीन भागों में बटा हुआ है, हमने बात कर ली अग्र पर्णिका, ठीक है, और किसकी बात करी हमने, अग्र पर्णिका के साथ साथ हमने किसकी बात करी बच्चों यहाँ पे, पश्चिम पर्णिका और पर्णिका, इन तीनों भागों में क्या होती है, ये विभाजित होती है, ठीक है। चलो अब अगर पांचवें और नौवें खंड की हम बात करें तो अदर पार्श्व भाग में, इसके पांचवें और नौवें खंड की अगर हम बात करें तो इसमें पांचवें व नवे खंड में, यानी कि आप काउंट करो यहां से, ये one two three four five six seven eight nine इस प्रकार से, है ना। तो एक से लेकर नौ तक की खंड की अगर हम बात कर रहे हैं बच्चों यहाँ पर, है ना, तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें पांचवें व नवे खंड में क्या होते हैं, इसमें पांचवें और नवे खंड में चार जोड़ी शुक्रग्रहिका पाई जाती है। क्या पाई जाती है? शुक्रग्राहिका। इसमें चार जोड़ी शुक्रग्राहिका पाई जाती है। आई बात समझ में? इस जगह तो इसको जब आगे हम पढ़ेंगे ना बेटा, तो उसके अंदर इस चीज को हम कवर अप कर लेंगे, ठीक है। अभी आपने क्या समझा, यहां तक की बात करें, पूर्वमुख प्रोस्टोम में उपस्थित होता है, ठीक है, परितुंड यानी कि पेरिस्टोम में उपस्थित होता है, शुक वलय आपको देखने को मिल रहे हैं, मुख द्वार की बात करी, सेगमेंटेड है अर्थात विखंडित होती हैं, है ना, मुख से लेकर गुदा तक का भाग यानी कि माउथ से लेकर एनस तक का भाग होता है। और इसमें हम बात करें तो यहाँ पे किसमें, इसमें यहाँ पे जो है हम जो आपको दृश्य दिखा रखे हैं, इनमें दोनों में हम यहाँ पे किसको दिखा रहे हैं भाई, यहाँ पे नर जनन रंध्र और मादा जनन रंध्र दोनों के बारे में चर्चा कर रहे हैं, ठीक है। आई बात समझ में? इस तरह से तो नवे, पांचवें व नवे खंड के अंदर क्या होता है, इसमें चार जोड़ी जो है शुक्रवाहिका पाई जाती है, ठीक है। ये देखो, तो यहाँ पे अगर हम इसमें बात करें तो नर वाले में तो यहाँ पे चार जोड़ी क्या होती है, शुक्रवाहिकाएं इसके अंदर पाई जाती हैं। और इसको क्या बोलते हैं हम, एक तरह से हम बोलते हैं रंध्र बोलते हैं या स्पर्मेटोसिकल अपर्चर के नाम से जानते हैं। क्या बोलते हैं इनको, रंध्र, या फिर क्या बोलते हैं, स्पर्मेटिकल अपर्चर के नाम से भी इनको हम जानते हैं, ठीक है। और मादा के जनन रंध्र की बात करें, देखो ये मादा जनन रंध्र है, ठीक है, ये नर जनन रंध्र की बात करी तो मादा जनन रंध्र जो होता है ये किसमें होता है, चौदहवें खंड पर होता है, चौदहवें खंड पर होता है, ठीक है बेटा। कौन से खंड पर है, यह चौदहवें खंड पर होता है। क्या बोरियत हो रही है क्या, ये बताओ मुझे बच्चों, बच्चे कम होते जा रहे हैं, क्या हो रहा है, बोरियत हो रही है या समझ में नहीं आ रहा है, बताइए मुझे बेटा। आरंभ बेस में भी बैच में भी क्लास होंगी, रेगुलर होंगी, आप टेंशन मत लीजिए। आरंभ बैच में क्लासेस चल रही हैं, इसलिए परेशान होने की कोई बात नहीं है। तो बेटा समझो ना, अगर समझ में आ रहा है तो इससे बढ़िया बात क्या है, समझो। मैं एक एक चीज आपको डायग्राम के तरीके से बता रहा हूं, कुछ रटना नहीं है ना। हमने पुरोमुख की बात कर ली, हमने पेरियोस्टियम की बात कर ली, हमने क्लाइटेलियम के बारे में बात कर ली, ये तीन भागों में विभाजित होता है, ठीक है। सौ से 120 खंड हैं, चौदहवें व सोलह खंडों में नीचे की तरफ ये बटा हुआ होता है। इसके नीचे हम बात करें यहाँ पर तो मादा जनन की बात कर रहे हैं, तो देखो ये तीन खंड बेटा ये हैं। अगर हमने बात करी थी ना तो तीन खंड ये थे, एक दो तीन, ये बारीक बारीक खंड जो दिखाई दे रहे हैं, इनके बारे में हमने बात करी। अब अगर आप यहाँ पर देखते हैं तो ये चौदहवें खंड में क्या होते हैं, तो मादा जनन रंध्र जो है वो चौदहवें खंड पर उपस्थित होते हैं। और पांचवें और नौवें खंड पर बात करें तो नर जनन तंत्र जो होते हैं, नर जनन जो शुक्र, चार जोड़ी शुक्र गायिकाएं होती हैं, यह इसके अंदर उपस्थित होती हैं, ठीक है। तो एकल मादा छिद्र जो होगा, केवल देखो आप, ये एकल है, एक छिद्र दिखाई दे रहा है आपको, तो इसको हम क्या बोलेंगे, एकल मादा जनन छिद्र, एकल मादा जनन छिद्र कौन से खंड पर होता है बेटा? चौदहवें खंड पर होता है, ठीक है। अब देखो याद करने का तरीका, पांचवें व नवें खंड में इसमें क्या होते हैं, नर के अंदर बात करें चार जोड़ी शुक्रग्राहिका पाई जाती है, ठीक है भाई। कैसे एक तरह से हम बात करें यहां पर तो इसमें नर व मादा दोनों के जनन अंग पाए जा रहे हैं, है ना। पहली चीज तो ये समझ लो। दूसरी अगर हम बात करें इसके अंदर तो मादा जनन रंध्र कौन से खंड पर है? चौदहवें खंड पर है। तो पांचवें व नवें खंड की अगर हम बात कर रहे हैं तो इसमें नर के चार जोड़ी शुक्रग्राहिका तो उपस्थित होती हैं। मादा में एकल जनन छिद्र या जनन रंध्र होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? चौदहवें खंड पर यह उपस्थित होता है, ठीक है। और नर जनन छिद्र कौन से पर है? अगर नर जनन छिद्र छिद्र की बात करते हैं तो ये नर नर जनन छिद्र जो होता है अट्ठारहवें खंड पर होता है। मादा में चौदहवें व नर में अट्ठारहवें खंड पर होता है, ठीक है। चार का डिफरेंस है, समझते जाओ, सिर्फ चार का। पांचवें व नौवें में भी चार का डिफरेंस आ रहा है, है ना। देखो चार को आप ट्रिक है एक तरह से, ट्रिक बना लो इसको भाई, चार को याद रखना है। चार से मतलब देखो पांचवें से नौवें खंड में कितना गैप आ रहा है? चार आ रहा है, ठीक है। इसमें चार जोड़ी ही शुक्रग्राहिका पाई जाती है, तो क्या हो गया इसमें फिर चार आ रहा है, ठीक है। और फिर हम बात करें चौदहवें खंड पर होता है तो हमने क्या बात करी भाई, दसवें खंड से काउंट करें हम चौदहवें खंड पे तो फिर चार आ रहा है, ठीक है। और फिर वापस चौदह से अट्ठारहवें खंड पर जाएंगे, यहां पर क्या होगा, फिर चार आ रहा है। यानी कि पहले चार की बात करें तो पांचवें से नौवें, ठीक है। दूसरे चार की बात करें तो चार जोड़ी क्या होती है यहाँ पे, शुक्र ग्राहिका। तीसरी हम बात करें चौदहवें खंड पर फिर चार आ गया, और फिर बात करें अट्ठारहवें खंड पर फिर आ गया चार, यानी कि चौदहवें खंड पे क्या होगा, मादा का एकल जनन छिद्र होगा, जबकि अट्ठारहवें खंड पे बात करें तो नर का जनन छिद्र यहां पर उपस्थित होगा। आती है बात समझ में? बता दीजिए, क्लियर हुआ, याद हुआ ये है? इसी तरह से याद करोगे, बता दो मुझे बेटा, चैट बॉक्स में बता दो, मेरी रिक्वेस्ट है आप सभी से। यतिन गुप्ता, बेटा फिजिक्स की क्लास नहीं है ना बेटा, क्लास तो बायो की चल रही है और वो भी जूलॉजी की चल रही है। क्लियर है सबको बेटा? बताओ। देखो रटना कुछ नहीं है, आप लोग क्या करते हो, रट रटते हो कि कौन से खंड पे क्या होगा। बेटा रटना है ही नहीं ना। मैंने आपको क्या बताया, अभी तक हमने पहले खंड से लेकर हमने केवल अभी अट्ठारहवें खंड तक बात करी है। फिर समझ जाओ, 100 से 120 पालियों में विभाजित है, खंडों में विभाजित है। पहले में बात करें पूर्वमुख है, प्रोस्टोमियम की बात करी हमने। फिर उसके बाद हम किसकी बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं यहाँ पे कौन से खंड पे आ गए भाई, पहले से लेकर तीसरे तक की बात करो तो पहले पूर्वमुख पे क्या आ गया, यहाँ पर जो है ग्रसिका वाला भाग आ गया, ठीक है। तो पहले मुख में क्या हो गया, ग्रसिका वाला प्रथम प्रथम खंड पे मुख आ गया, ठीक है। फिर हम दूसरे खंड की बात करें तो इसमें क्या होती है, एक तरह से ग्रसिका वाला भाग आ जाएगा, ठीक है। फिर ग्रसनी के बाद नीचे के जो चौथे पांचवें खंड पे आएंगे तो पांचवें से नौवें खंड की बात करें तो इसमें क्या चार जोड़ी क्या होंगी, शुक्रग्राहिकाएं पाई जाएंगी, ठीक है। और इन सब में क्या है, चार चार का अंतर है, तो पांचवें से नौवें में चार का गैप हो गया, चार जोड़ी शुक्रवाहिकाएं। फिर हम किसकी बात कर रहे हैं, चौदहवें से खंडों में, सोलहवें खंड में क्या होते हैं, यहाँ पे क्लाइटेलम उपस्थित होती है, ठीक है। और चौदहवें खंड पे हम बात करें तो क्या होता है, यहाँ पे मादा जनन रंध्र उपस्थित होता है, ठीक है। और यहाँ पर अठारहवें खंड में क्या होते हैं, नर के जनन क्षेत्र जो है रंध्र उपस्थित होते हैं। आती है बात समझ में बेटा? वीक बेसिक से ही चल रहे हैं हम, हमने कुछ आगे बढ़ा ही नहीं है, हम तो बेसिक पे ही काम कर रहे हैं, समझ रहे हो, ठीक है। अब देखो, अब आपको आकृति कैसे दिखाई दे रही है, देखो चित्र समझ जाओ सब कुछ, इसमें आकृति कैसे दिखाई दे रही है आपको। ये हम बात करें तो ये क्या होता है, इनका जो आ, ये है देह खंड है, ये कैसा एस आकार के शूक इसमें जो है पाए जाते हैं। कैसे पाए जाते हैं, इसमें जो शूक पाए जाते हैं ये कैसे होते हैं, एस आकार के होते हैं, एस आकार के शूक होते हैं। कैसे होते हैं बच्चों, एस आकार के शूक है। तो शरीर के प्रथम तथा अंतिम भागों में छोड़कर, ठीक है, केवल प्रथम भाग छोड़ दो और इसका अंतिम भाग छोड़ दो, इन सभी भागों को छोड़ छोड़कर इसमें जो ये वलय होते हैं, जो रिंग्स होती हैं, इनमें एस आकार के जो है इसमें शूक उपस्थित होते हैं। और देह खंडों में क्या होते हैं, एस आकार के शूक पाए जाते हैं, ठीक। और प्रत्येक खंड के मध्य में स्थित क्या होते हैं, उपकला में धंसे हुए होते हैं, ठीक है। तो ये देखो, ये उपकला है, ये पूरा हमने किसकी बात करी, इस प्रकार से देखो आप, ये संरचना है ऐसे, ठीक है। तो ये इस प्रकार से ये माउथ का मुख का भाग, अब ये इस प्रकार से वलय है, ठीक है। अब इन वलयों के मध्य में अगर आप देखेंगे बच्चों, देखो इन वलयों के मध्य में ये ये उपकला, ठीक है। इन उपकलाओं में क्या होते हैं, इन उपकलाओं में ये शूक धसे हुए होते हैं। कैसे होते हैं, इनमें शूक धसे हुए होते हैं। आती है बात समझ में, क्लियर है यहां तक? कैसे होते हैं, इस वाले भाग में, और कहां पे, केवल मुख के भाग को छोड़ दो और एनस के भाग को छोड़ दो, बाकी संपूर्ण में क्या होंगे, एस आकार के वलय होंगे, एस आकार के शूक होंगे, सॉरी क्षमा कीजिएगा, एस आकार के शूक होंगे। और वलय यानी कि इनकी जो अंदर की भित्ति की हम बात कर रहे हैं, यानी कि उपकला की गर्त बात कर रहे हैं, ठीक है, एस आकार उपकला की गर्त में, उपकला की गर्त में, तो उपकला की गर्त में क्या होंगे, ये व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। और शूक क्या है भाई, शूक एक प्रकार से हम बात करें तो शूक जो है वह बाल के समान संरचना है, शूक बॉल के समान संरचना है, समान संरचना होती है, ठीक है। अब ये जो संरचना होती है क्या करती है, जो कि फैलती है और सिकुड़ती है। तो इसमें क्या होता है, इसमें फैलाव व सिकुड़न होती है। तो हम क्या लिखते हैं यहाँ पे, यह फैलती व सिकुड़ती है, ठीक है। अब ये फैलेगी सिकुड़ेगी तो क्या करेगी भाई, कोई चीज अगर सिकुड़ती है और फिर फैलती है तो आपने देखा होगा केचुआ कैसे चलता है, थोड़ा सा आगे से रखता है, फिर अपने आगे के पीछे के शरीर को आगे लेके आता है, फिर थोड़ा सा आगे चलता है, फिर अपने पीछे के शरीर को आगे लेके आता है। तो क्या हो रहा है, यहाँ जो शूक है ये क्या कर रहे हैं, इसको गति प्रदान कर रहे हैं, अर्थात इसको चलने में सहायता प्रदान कर रहे हैं। तो बाल के समान संरचना होती है और कैसे होती है, फैलती है, यानी कि बाल मतलब गोल, गोल संरचना होती है, है ना। तो क्या बोलती है, आगे फैलती है फिर सिकुड़ती है, फिर फैलती है फिर सिकुड़ती है। तो आप कभी अर्थवॉर्म को तो अर्थवॉर्म कितना धीरे धीरे चलता है, पहले आगे के हिस्से को क्या करेगा, फैलाएगा, फिर पीछे के हिस्से को सिकुड़ेगा, फिर आगे के हिस्से को फैलाएगा, फिर पीछे के हिस्से को सिकुड़ेगा, इस तरह से। तो ये फैलती हुई सिकुड़ती है तथा क्या करती हैं, इनमें गति प्राप्त होती है। क्या होती है, इन्हें गति प्राप्त होती है। आई बात समझ में? क्या होती है भाई, इनको गति प्राप्त होती है, ठीक है। और अगर हम इनके आंतरिक आकार की, की बात करें, ठीक, चलो यहां तक बात समझ में आती है, पहले ये बताओ। आ, सर फोर्थ और नाइन्थ के बीच में क्या होता है, फोर और नाइन्थ पर तो ग्रंथि होती है, पर बेटा चार, मेरी बात सुनो, फोर्थ और नाइन्थ के बीच में क्या होता है, ग्रसिका का भाग होता है। एक से लेके देखो, एक शुरू के ऊपर के मुख की तरफ क्या होता है, ऊपर की तरफ तो मुख हो गया, ठीक है, फिर मुख के बाद क्या होता है, ग्रसिका, ठीक है, और इसके बाद क्या होती है, पांचवें खंड से पहले तक हम बात करें यहां पर तो क्या होती है, ग्रसनी उपस्थित होती है, ठीक है, कहां तक, ग्रसनी उपस्थित होती है, ठीक, यहां तक। तो मुख, ग्रसिका और ग्रसनी, मुख, ग्रसिका और ग्रसनी जो है उपस्थित होती है। तो आहार नाल के प्रथम खंड की बात करें तो अंतिम खंड तक होती है। प्रथम खंड पर क्या है, यहाँ पर मुख होता है, ठीक है, और क्या होती है, ये जो प्रथम खंड है ये मुख गुहा में खुलता है, ग्रसनी चौथे खंड में खुलती है, ठीक है ना, और हम बात करें तो ग्रसिका पांचवें से सातवें खंड तक पाई जाती है, ठीक है। कौन से खंड तक, ये मानो आप मुख, फिर ये पहले से, फिर ये पहला मुख में खंड, पहले से तीसरे में ग्रसिका, ठीक है, और चौथ पांचवें से और सातवें खंड तक क्या होता है, इसमें जो है ये ग्रसनी भाग उपस्थित होता है, ठीक है। बेटा ये मिट्टी को नहीं खाता, एक तरह से कह सकते हो कि मिट्टी को खाता है, लेकिन मिट्टी में से जो कुछ पोषक पदार्थ होते हैं ना, उनको ये ग्रहण करता है भोजन के रूप में, ठीक है। तो एक तरह से कह सकते हो कि हाँ मिट्टी ही खाता है खाने को तो, ठीक है, और मिट्टी में से क्या करता है, अपने पोषक पदार्थों को ग्रहण करता है। तो यहां तक बात समझ में आई है। पहले भाग की बात करें, देखो सेगमेंट में बटा हुआ, मैंने आपको अभी तक यहां पे कितने खंडों के बारे में बताया, 18 खंडों के बारे में बताया। पहले खंड में क्या हुआ, पहले में मुख है, ठीक है, फिर उसके बाद क्या होगा, प्रथम से प्रथम खंड में मुख है और तृतीय गुण तक खंड तक क्या होगी, मुख गुहा होती है, ठीक है। हम लिख लेते हैं इस चीज को बच्चों, यहां तक क्लियर आया सबको समझ में, ये बता दो, यहां तक लिखते हैं, ठीक है, समझ तो आ गया, अच्छा नोट्स भी लिख दें। चलो मेरी बात सुनो, जैसे अगर हम बात करें बच्चों यहां पर, अभी हमने क्या चर्चा करी, एक सेकेंड, आ, समझो मेरी बात को भाई, इसका हम खंडों की बात कर लें सीधे सीधे भाई, इसमें क्या होता है देखो, ग्रंथिल हमने क्लाइटेलम तक की बात कर ली, ठीक है। तो शरीर इनका तीन भागों में विभाजित होता है, ये आपने समझ लिया। एकल मादा जनन छिद्र चौदहवें खंड पर पाया जाता है, है ना। फिर अब हम बात करें इसके अंदर, तो इसमें जो ऐसा लिख लेते हैं, चलिए, एकल मादा जनन छिद्र चौदहवें खंड पर पाया जाता है व अठारहवें खंड पर नर जनन छिद्र। अठारहवें खंड पर क्या होता है बेटा? नर जनन छिद्र पाया जाता है। ठीक है, आती है बात समझ में, क्लियर? चलो अगली बात करें इसके अंदर हमने कौन कौन से खंड की बात कर ली थी। अब अठारहवें खंड पे क्या था और प्रथम खंड अंतिम खंड को छोड़कर क्या था भाई? प्रथम खंड व अंतिम खंड को छोड़कर छोड़कर एस जो है समस्त देह खंड है, ये ऐसा लिख लेते हैं हम, छोड़कर समस्त देह खंड क्या होते हैं भाई? एस आकार के, एस आकार के समस्त देह खंडों में, समस्त देह खंडों में एस आकार के शूक पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं बच्चों? शूक पाए जाते हैं। और प्रत्येक खंड की था, प्रत्येक खंड की उपकला की गर्त में, उपकला की गर्त में स्थित या क्या कहते हैं हम, धंसे हुए होते हैं या धंसे हुए होते हैं। आई बात समझ में? और ये कैसे होते हैं? शूक बाल के समान संरचना होती है, संरचना होती है जो कि इन्हें गति प्रदान करती है। ठीक है, कैसे करती है बेटा? क्या करती है? सिकुड़ती व फैलती है, सिकुड़ती तथा फैलती है। ठीक है, तो इनमें क्या होता है? इनमें जो अधिचर्म, निचले अधिचर्म होते हैं, उनमें दो पेशी परतें भी पाई जाती है। ठीक है, तो हम बात करें इनकी आकारिकी की। अगर बेटा हम इनकी आकारिकी की बात करें तो समझना, आकारिकी में क्या होता है, इसमें जो आकारिकी होती है, शरीर पतली क्या होती है, अकोशिकीय परत से ढका हुआ रहता है। इसमें शरीर पतली अकोशिकीय, क्योंकि हमने किसकी बात करी थी? अकोशिकीय जीव है, ठीक। इसमें शरीर पतली अकोशिकीय परत से ढका रहता है, ठीक है, जिसे हम क्या बोलते हैं? उपत्वचा बोलते हैं, जिसे हम उपत्वचा कहते हैं, ठीक है। आई बात समझ में, है ना? ठीक है, क्लियर बेटो, यहां तक बताओ, लिख रहा हूं मैं आपके लिए, आती है बात समझ में? क्या बोलते हैं? उपत्वचा। अब इसके निचले में क्या होता है? अधिचर्म में दो पेशीय परतें पाई जाती है। इसमें अधिचर्म में दो पेशीय परतें पाई जाती हैं, परतें पाई जाती हैं, ठीक है, जिसमें क्या बोलते हैं? जिसमें स्रावी कोशिकाएं उपस्थित होती हैं, ठीक है, और क्या होती है इसमें कोशिकाएं भी सम्मिलित होती हैं, ये कह सकते हैं हम। इनमें स्रावी कोशिकाएं क्या होती हैं? सम्मिलित होती हैं। आई बात समझ में? अब तो अब तो क्लियर है बेटा, मैंने एक एक लाइन लिख दी है, ठीक है। चलो अब हमने किसकी बात करी थी भाई? हम बात करेंगे किसके यहाँ पे, आ, इसके मुख गुहा। देखिए रुकिए, इससे पहले हम कुछ बिंदु और लिख लेते हैं, फिर उसकी हम चर्चा करेंगे आगे। जैसे हमने किसकी बात करी थी भाई? खंडों की बात करें, मुख के खंडों की, है ना। हाँ, तो बेटा मुख के खंडों की अगर हम बात करें तो देखो समझो, आहार नाल की बात करते हैं सबसे पहले हम। तो आहार नाल क्या है इसमें? आहार नाल कैसी है? एक नलिका समान है, आहार नाल नलिका समान है। दूसरी हम बात करें मुख्य खंडों की, ठीक है, तो प्रथम खंड से अंतिम खंड तक होती है। यह प्रथम खंड से अंतिम खंड तक है, ठीक है ना, प्रथम खंड से अंतिम खंड तक उपस्थित होती है आहार नाल, ठीक। अब इसमें किसकी बात करेंगे हम बेटा? इसमें हम बात करेंगे प्रथम खंड किसका है? मुख का है। प्रथम खंड पर क्या है? मुख है, यानी कि पहले खंड की बात कर रहे हैं, ठीक है। इसी में अगर हम बात करें, अब कौन सा खंड आ जाएगा यहाँ पर? प्रथम खंड में तो मुख आ जाएगा और तृतीय खंड तक क्या होगा, यानी कि लगभग हम बात करें तृतीय खंड, ठीक है, यानी कि दो से तीन की बात करें तो यहाँ पे क्या आ जाएगी? मुख गुहा आ जाएगी। समझना मेरी बात को, ठीक है, मुख गुहा। अब कौन सा खंड बचा? अब खंड बचा हमारा यहाँ पे चौथा खंड, ठीक है। तो ग्रसनी कहाँ होगी? चौथे खंड पर, चौथे खंड पर यानी कि चौथे वे खंड पर क्या होगी, यहाँ पर ग्रसनी उपस्थित होगी। ठीक है, आई बात समझ में? ठीक है, अब देखो चौथे खंड पर क्या है, यहाँ पर ग्रसनी आ गई, ग्रसनी खुलती है, ये लिख दीजिए आप, ग्रसनी खुलती है। अब कौन सा आ गया हमारा पांचवा खंड, तो पांचवें से सातवें खंड तक, ठीक है, पांचवें से सातवें खंड तक की हम बात कर रहे हैं। क्या पाई जाती है इसमें? ग्रसिका पाई जाती है, ग्रसिका पाई जाती है। ठीक है, अब तो समझ में आ गया आपको, ठीक है, किस प्रकार से ये खंडों में विभाजित होता है। ठीक है, और गिजार्ड जो होती है इसमें पांचवें व नौवें खंड तक चलती है। ठीक है, इसमें गिजर्ड, ठीक है, जो क्या करती है, इसके भोजन को पीसने का, चबाने का कार्य करती है। इसमें गिजार्ड पांचवें तथा नौवें खंड तक होती है। क्लियर है, आ गई बात समझ में? कौन कौन से खंड तक है? पांचवें व नौवें खंड तक यहां पर यह उपस्थित होती है। क्लियर है? हैं? और आमाशय क्या होती है? नौवें से चौदह खंड तक जाती है। और आमाशय नौवें से चौदहवें खंड तक जाती है। अब बताओ चौदहवें खंड तक की बात हो गई, यानी कि पांचवें से हम कहां तक की बात कर रहे हैं, हम नौवें खंड की बात कर रहे हैं। तो पांचवें से नौवें खंड तक इसमें गिजार्ड भी है। और पांचवें से नौवें खंड में हमने किसकी बात करी थी, इसके अंदर यहां पर चार जोड़ी शुक्रग्राहिका भी पाई जाती है। ठीक है, उसी के बाद हमने किसकी बात करी, चौदहवें खंड की बात करी। चौदहवें खंड में क्या होता है, मादा का एकल जनन छिद्र उपस्थित होता है। ठीक है, और कहां तक जा रही है, देखो आमाशय कहां तक जा रहा है, पांचवें से यानी कि नौवें से चौदहवें खंड तक जा रहा है। अब चौदहवें खंड पर क्या है, यहां पर मादा का एकल जनन छिद्र उपस्थित है। ठीक है, तीन प्रकार की हमने बात करी थी, पर्णिका की, ठीक है, फिर क्लाइटेलम की बात करी थी, है ना। क्लाइटेलम में तीन भाग थे, पर्णिका, मध्य पर्णिका और अंतिम पर्णिका। ठीक है, क्लियर है यहां तक। फिर नौवें से चौदह खंड में क्या हो गया, आमाशय, आमाशय के नीचे की तरफ की बात करें मादा का एकल जनन छिद्र है। फिर उसके बाद कौन से खंड की बात करेंगे, अट्ठारहवां खंड, चार का फिर गैप आ रहा है, यानी कि अठारहवें खंड में क्या होगा, नर का जनन छिद्र यानी कि रंध्र उपस्थित होता है। फिर हमने किसकी बात करी थी, क्लाइटेलम की बात करी थी। क्लाइटेलम में क्या होता है, ग्रंथियां उपस्थित होती हैं, स्रावी ग्रंथियां। ठीक है, क्लियर यहां तक। अब बताओ क्लियर है? ठीक, चलो अब इसके आमाशय में भी ग्रंथियां पाई जाती है, कौन बताएगा मुझे कौन सी ग्रंथियां पाई जाती है? आमाशय में ग्रंथियां होती हैं, ठीक है, कौन सी ग्रंथियां होती हैं आमाशय के अंदर, मुझे कौन बताएगा चैट बॉक्स में, जल्दी से बताओ। मैंने अभी तक आपसे एक भी प्रश्न नहीं पूछा। आमाशय में कौन सी ग्रंथियां होती हैं जो क्या करती हैं, उनका फंक्शन क्या होता है, कौन बताएगा मुझे, जल्दी से बता दीजिए।
जल्दी से उत्तर दीजिए। आमाशय में जो ग्रंथियां होती हैं, कौन सी ग्रंथि होती है बेटा? ड्यूडेनम, जेजुनम, एलियम कहां से आ गई इसमें? ग्रंथियों की बात कर रहे हैं हम तो। कौन सी ग्रंथियां हैं, किस नाम से बोलते हैं उनको? बताओ यार, बताओ। बिल्कुल सही जवाब काजल पटेल, कैल्सीफेरस। कैल्सीफेरस ग्रंथियां होती हैं, ठीक है। और ये क्या काम करती है मुझे कौन बताएगा? इनका फंक्शन बताओ, फंक्शन क्या करती हैं ये, इनका फंक्शन क्या होता है? कैल्सीफेरस, बिल्कुल हाँ। फंक्शन क्या होता है बेटा? ये जो ह्यूमरस अम्ल होते हैं ना, उनको उदासीन करती है। ह्यूमरस अम्लों को उदासीन करती है। आई बात समझ में? क्या करती है? ह्यूमरस अम्लों को उदासीन बनाती है। और यहां पर बात करें तो आंत्र जो है कहां से शुरू होती है? इसके एसिड को उदासीन बनाती है, ठीक है। और क्या करते हैं अब इसके कौन सा भाग है? आमाशय की बात कर ली, अब क्या होगी? इसकी आंत्र आएंगी, है ना। यानी कि आंत्र की बात करें, इसके इंटेस्टाइन की बात करें तो ये पंद्रहवें खंड से कहां तक होती हैं? अंतिम खंड तक होती हैं। आंत्र पंद्रहवें खंड से कहां तक होती हैं? अंतिम खंड तक होती है, अंतिम खंड तक होती हैं। आई बात समझ में? ठीक है। और छब्बीसवें खंड में क्या होती है? अंधमान निकलती है। यानी कि कौन से खंड की बात करें? पच्चीसवें खंड तक मान लो, इतना अंतिम खंड कहां तक माना भाई? पच्चीसवें खंड तक मान लिया, ठीक है। मतलब अंतिम खंड तो पूरा हो लगा, लेकिन हम बात करें किसके? पच्चीसवें खंड तक या छब्बीसवें खंड पर। खंड पर क्या निकलती है? अंधमान निकलती है, अंधमान में खुलती है, ये मान लीजिए आप। किसमें खुलती है? यह अंधमान में खुलती है, ठीक है। जिसे हम क्या बोलते हैं? आत्रवनल कहते हैं। इसे हम क्या कहते हैं? आत्र वलन कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों इसको? हम आत्रवलन के नाम से जानते हैं। हाँ बिल्कुल, अंधमान खुलती है, अंधनाल कह सकते हो, ठीक है ना, अंधनाल है ये। खंड पर अंधनाल में खुलती है, अंधनाल में, ठीक है। और इसको क्या बोलते हैं हम? आंत्र वलन बोलते हैं। आ गई बात समझ में? ठीक है। और ये क्या करती है? इसका काम क्या है? इसका मुख्य कार्य कौन बताएगा मुझे? इसका मुख्य कार्य अवशोषण के क्षेत्रफल में वृद्धि करना होता है। क्या होता है? अवशोषण के क्षेत्रफल में वृद्धि करना होता है। आ गई बात समझ में? क्लियर है यहां तक? क्या होगा भाई? अवशोषण के क्षेत्रफल में यह वृद्धि करने का कार्य करता है। और शरीर में क्या होता है? अंतिम रंध्र पर गुदा में खुल जाती है। फिर कहां पर? अंतिम रंध्र पर गुदा में खुलती है। अंतिम रंध्र पर गुदा अर्थात एनस में खुल जाती है, इसमें खुल जाती है। आई बात समझ में? ठीक है। अब देखो हमने किसकी बात करी भाई, इनके अंदर क्या होते हैं? एक तरह से पाचक रस पाए जाते हैं, पाचक रस उपस्थित होते हैं। जैसे हम किसकी बात करते हैं? एंजाइम्स की। तो इनमें क्षमा कीजिएगा बच्चों, तो इनमें क्या होते हैं? एंजाइम होते हैं, ठीक है। तथा यह क्या करते हैं भाई? भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देते हैं। क्या करते हैं? भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट देते हैं, ठीक है। तो सूक्ष्म कणों में बदलते हैं और आहार नाल की झिल्लियों के द्वारा क्या होते हैं? अवशोषित होते हैं। यह भोजन को सूक्ष्म कणों में बांट देते हैं व आहार नाल की झिल्लियों के द्वारा क्या कर लिए जाते हैं? अवशोषित कर लिए जाते हैं। आई बात समझ में? तो यानी कि क्या करते हैं? फूड को क्या कर लेते हैं? अवशोषित कर लेते हैं, न्यूट्रिएंट्स को जो है अवशोषित कर लेते हैं। यहां तक बात समझ में आती है बेटा? Unacademy पे तो पढ़ा रहे हैं, और किस पे पढ़ा रहे हैं बेटा? मनबहादुर यादव बेटा बताओ, समझ में आया यहां तक या नहीं आया? उत्तर दीजिए, समझ में आया या नहीं आया? जल्दी से जवाब दीजिए बच्चों, समय को मत बिगाड़िए। केवल काजल पटेल को समझ में आया और किसी को? नरेंद्र सैनी, हाँ, मन बहादुर यादव, कौन कौन बच्चे कनेक्टेड है बेटा? सब सब जवाब दो, सबके रिप्लाई चाहिए मुझे, सबके रिप्लाई चाहिए। दिनेश मंडोलिया, रेनू वर्मा, नेहा, प्रिया यादव, कहाँ गए बच्चों सब? कहाँ कहाँ चले जाते हो आप लोग? बेटा क्लास अभी बस हम इस इसको कंप्लीट करेंगे, ठीक है ना। इसको हम आधा घंटा और क्लास लेंगे आपकी, बस इसको हम कंप्लीट करेंगे पूरा। किसको? हमारे जो हमारा ये केचुआ है इसको पूरा कर लेंगे, ठीक है बेटा। अब तो क्लियर है, ठीक। तो अब क्या करते हैं भाई, इसकी हम किसकी बात कर लें? हमने भोजन तक की भी बात कर ली, अब हम क्या इसमें रुधिर तंत्र की बात कर लें, रुधिर परिसंचरण तंत्र, ये भी देख लो, रुधिर परिसंचरण तंत्र कैसा होता है? इसमें बंद प्रकार का होता है। कैसा होता है बेटा? इसमें रुधिर संचरण तंत्र जो है वो बंद प्रकार का होता है, जिसमें रुधिर वाहिकाएं व केशिकाएं व हृदय होते हैं। इसमें रुधिर वाहिकाएं, केशिकाएं व हृदय होता है। आई बात समझ में? ठीक है। Gulshan Pathoria ji happy new year, happy new year बेटा, happy new year. Yes sir, सम, आ गया समझ में बेटा, समझ लो बस, इसको रटना नहीं है बेटा, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। सिंपल सिंपल टिप पे याद रखना भाई। परिसंचरण तंत्र की बात करें तो बंद प्रकार का मिलेगा, पाचक की बात कर रहे हैं तो भाई आहार नाल उपस्थित होती है, ठीक है ना। आहार नाल में भी क्या बात करें, यहाँ पे आंत्र उपस्थित होती है। आंत्र में क्या होता है, मेन किसकी बात करी हमने, यहाँ पर जो है इसके अंदर क्या होते हैं, आंत्र वलन पाए जाते हैं और उनका मुख्य कार्य क्या होता है, छब्बीसवें खंड पर पाए जाते हैं। आंत्र वलन का कार्य क्या है, भाई शरीर क्षेत्रफल को बढ़ाना, ठीक है, जिससे क्या करते हैं, इनमें पाचक रस एंजाइम उपस्थित होते हैं। ये एंजाइम क्या करते हैं, भोजन को सूक्ष्म सूक्ष्म कणों में बांट देते हैं और आधार नाल की, आहार नाल की जो झिल्लियां होती हैं उनके द्वारा अवशोषित कर लिए जाते हैं। रुधिर परिसंचरण तंत्र की बात करें, बंद प्रकार का होता है तो इसमें रुधिर वाहिकाएं, केशिकाएं व हृदय इनके अंदर पाया जाता है। Lakshya Dikshit, hello sir, Dhakre, Lakshya Dhakre, I am new student. बेटा कोई दिक्कत नहीं, आप नए हो, नए साल में आपका बहुत बहुत स्वागत है, ठीक है। आ गई बात समझ में? चलो, तो यानी कि रक्त वाहिनी क्या होती है, यहाँ पर रक्त वाहिनी तक ही सीमित रहता है। कहाँ तक रहता है, ये रक्त वाहिनी तक ही सीमित रहता है। और रुधिर ग्रंथियों की हम बात करें तो कहाँ पाई जाएंगी रुधिर ग्रंथियां, कहाँ पर? देखो फिर से बात करो, चौथे व पांचवे, कौन से, चौथे व पांचवे खंड व छठे खंड में भी पाई जाती है। चौथे, पांचवे व छठे खंड लिख दो आप, छठवें खंड पर होती है। आई बात समझ में, क्लियर है? ठीक है, चलो आ गई बात समझ में। बताओ यहां तक कोई डाउट? ठीक, अब ये करती क्या है भाई, ये यहां पर अगर हम बात करें तो यह हीमोग्लोबिन व किसका, रुधिर प्लाज्मा का निर्माण करती हैं, का निर्माण करती हैं। आई बात समझ में है जी? आशीष सिंह, NEET क्लास है बेटा, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट NEET की क्लास है। इसमें आपकी कक्षा ग्यारह भी कवर होगी, बारह भी होगी और NEET तो होगी ही होगी, ठीक है। तो रुधिर कोशिकाओं का क्या करती हैं, रुधिर कोशिकाओं का निर्माण करती हैं, रुधिर प्लाज्मा का निर्माण करती हैं। आ गई बात समझ में? ठीक है, यहां तक क्लियर है। चलो अब एक बार डायग्राम को देख लो, ठीक, तो यहाँ पर हमने किसकी बात कर ली बेटा? आमाशय की बात कर ली, आहार नाल की बात कर ली, ठीक है, और किसकी बात कर ली? पाचक तंत्र की बात कर ली और रुधिर प्रसंचरण तंत्र की हमने चर्चा कर ली। अब हम किसकी बात करेंगे? हम बात करेंगे उत्सर्जन तंत्र की। ठीक है, तो उत्सर्जन तंत्र पे क्या कर रहे हैं बेटा? हम डायग्राम पर आ रहे हैं। ठीक, चलो अब देखो हम किसकी बात करेंगे यहाँ पर? उत्सर्जन तंत्र की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? उत्सर्जन तंत्र। यानी कि इनमें क्या होते हैं भाई? इनमें नेफ्रिडिया पाए जाते हैं, नेफ्रिडिया पाए जाते हैं। ठीक है, तो कैसी है भाई? वृक्क के समान संरचना है। नेफ्रिडिया की हम बात कर रहे हैं तो क्या बोलेंगे भाई? वृक्क के समान संरचना होती है, वृक्क के समान संरचना होती है। आई बात समझ में? तो कैसी है देखो, अब देखो वृक्क के समान संरचना, अब समझना आगे की बात करें, ये मुख का भाग हो गया, ये मुख गुहा हो गई, ठीक है, ग्रसनीय भाग और वृक्कों की वाहिनियां। तो यहीं से क्या होती हैं, इसी भाग से हम बात करें तो ये वृक्कों की वाहिनियां यहाँ सर निकलती हैं। ठीक है, देखो ये मुख हो गया, मुख गुहा, और ये चौड़ा भाग किसका है? ये ग्रसनी का भाग है। यानी कि वृक्कों की वाहिनियां कहाँ से निकल रही है? एक तो मुख गुहा के नीचे के भाग से निकल रही है, है ना, ग्रसनीय भाग की बात कर रहे हैं, और दूसरा कौन सा, यहाँ पे ये ग्रसनी के भाग से निकल रही हैं। ठीक, और नीचे की तरफ देखो आप, यहाँ पे क्या है, ये हमने कौन से खंड की बात करी, चौथे व पांचवें खंड की बात करी, इसमें क्या है, रक्त ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। कौन सा ये चौथा व व छठे हुए ग्रंथ तक, कहाँ तक बच्चों, चौथे व छठवें तक क्या है यहाँ पे रक्त ग्रंथियां उपस्थित होती हैं। ठीक है, और ग्रसनी वृक्कों का क्या होता है, एक चूड़ा होता है पूरा। तो ये क्या होता है, एक समान संरचना, लटकी हुई संरचना दिखाई दे रही है, इसको हमने क्या बोला यहाँ पे, ये ये वृक्क बोलते हैं। आई बात समझ में बेटा? हंड्रेड परसेंट ला सकते हो नितेश तिवारी जी, जीरो से हीरो बन सकते हो, सिक्स हंड्रेड प्लस नहीं, मैं कह रहा हूँ सेवन हंड्रेड प्लस ला सकते हो। सिक्स हंड्रेड पे क्यों जा रहे हो, हैं? Seven twenty out of seven twenty marks ला सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं है, बस डेडिकेशन होना चाहिए और समझ में आना चाहिए। समझ रहे हो मेरी बात को, क्लियर है? चलो ठीक, अब इनको नेफ्रिडिया पाए जाते हैं, इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, एक नेफ्रिडिया को हम क्या बोलते हैं, इनको सेप्टल वृक्क के नाम से भी जानते हैं, इन्हें सेप्टल वृक्क के नाम से भी जानते हैं। आई बात समझ में? ठीक है बेटा, सब सेपरेट ही चल रहा है, सब सेपरेट चल रहा है। ठीक है, हमने ट्वेल्थ के चैप्टर भी काफी कुछ कर लिया, हम इलेवेंथ के चैप्टर भी लेकर चल रहे हैं। ठीक है बेटा, बेटा ग्रुप में आपको पता पड़ जाएगा, अभी पढ़ने पे फोकस करो, समझ गए मेरी बात, क्लियर है? चलो अब वृक्क के शरीर में क्या होता है, यहाँ पे भाई वृक्क की बात करें, सेप्टल वृक्क के नाम से भी इनको हम जानते हैं। ठीक है, अब इनमें क्या होता है, ये आयतन व संगठन के क्या करते हैं, नियमन करते हैं। कार्य क्या है इनका, कार्य की बात करें तो ये आयतन व संगठन का नियमन करते हैं, का नियमन करते हैं, ठीक है। वहीं अगर हम बात करें तो कैसे संरचना होती है, संरचना कैसी होती है इनकी, संरचना इनकी कीपनुमा होती है, कीपनुमा होती है। कैसे संरचना है बेटा, कीपनुमा संरचना होती है, ठीक है, जो कि क्या होती है, नलकीय भाग से जुड़ी हुई होती है, जो कि नलकीय भाग से जुड़ी होती है। देखिए डायग्राम की तरफ, भाग से जुड़ी होती है। तो संरचना कैसी है भाई, कीप के समान संरचना है और किससे जुड़ी हुई है, देखो एक कीप के समान आकृति बन रही है मानो आप तो, ठीक है। तो ये क्या है, कीप के समान संरचना बन रही है और कैसी है, ये नलकियों के माध्यम से इसमें जुड़ी हुई होती है, ठीक है। और क्या होता है, उत्सर्जित पदार्थों का छिद्रों के माध्यम से क्या होता है, आहार नाल के बाहर जाती है। तो ये आहार नाल है, ठीक है। तो क्या होती है, ये छिद्र होते हैं, इनमें छिद्रों के माध्यम से, तो यह छिद्रों के माध्यम से उत्सर्जी पदार्थ आहार नाल के बाहर डालती है। आई बात समझ में, कहां डाल रही है अब, आहार नाल के बाहर डाल रही है, ठीक है। चलो ठीक, समझ रहे हो मेरी बात को बेटा। मैंने क्या बताया था अभी आपको, सातवें खंड तक हमने बात करी थी, क्या सातवें खंड तक, छठे सातवें खंड तक क्या होती है, यहां पर ये बटी हुई होती है किसके अंदर, अरे बेटा बेटा जी देखो क्या बताता मैंने आपको, पांचवें से नौवें खंड में क्या होती है, गिजाड़ उपस्थित होती है, और पांचवें से सातवें खंड तक ग्रसिका पाई जाती है, ठीक है। यानी कि अब आठवें और नौवें खंड की अगर हम बात करें तो यहाँ पे क्या होते हैं, गिजाड़ उपस्थित होते हैं, जो क्या करते हैं, खाने को पीसने का कार्य करते हैं, ठीक है, घट्टी की भांति कार्य करते हैं गिजाड़, ठीक। तो पांचवें सातवें खंड में ग्रसिका पाई जा रही है, आठवें से नौवें खंड तक गिजड़ पाई जा रही है, और फिर नौवें से चौदहवें खंड तक आमाशय होती है। अब तो बात समझ में आ गई बेटा। रोज बायो मेरी क्लास जो है वो एक से डेढ़ घंटे चलती है, दिन में एक बजे और रात को नौ बजे, ठीक है। फिर स्पेशल क्लास हमारी अलग होती है, तो हम रोज जो है एक से डेढ़ घंटे की क्लास लेते हैं एक टाइम पे, मतलब डेली अगर हम बात करें तो बेटा दो से ढाई घंटे की क्लास हमारी पर डे रहती है, ठीक है, है ना। चलो क्लियर बेटा यहां तक, अब आ गई बात समझ में, ठीक है। चलो तो उत्सर्जित पदार्थ क्या करते हैं, ये बाहर डाल देते हैं, क्लियर। अब हम किसकी बात कर लें भाई, तंत्रिका तंत्र की बात कर लें, ठीक है, इंपॉर्टेंट है समझ लो। तंत्रिका तंत्र की बात कर रहे हैं तो क्या होता है इसमें, एक तरह से बात करें हम तो कि खंडीय गुच्छिकाएं पाई जाती हैं, यानी कि गैंग्लियन की बात कर रहे हैं, खंडीय गुच्छिका पाई जाती है, जिनको हम क्या बोलते हैं, गैंग्लियन बोलते हैं। ठीक है, कैसी होती है? खंडीय गुच्छिका पाई जाती हैं और इनको क्या बोलते हैं हम, गैंग्लियन बोलते हैं। तो बेटा हमने किस किस की बात कर ली, हमने पाचन की बात कर ली, हमने रुधिर परिसंचरण तंत्र की बात कर ली, उत्सर्जन तंत्र की बात कर ली, अब तंत्रिका की बात करें तो खंडीय गुच्छिका यानी कि क्या होती है, गैंग्लियन पाए जाते हैं और दोहरी अधर रज्जु पर व्यवस्थित होते हैं। कैसे होते हैं? दोहरे होते हैं। तो दोहरी अधर रज्जु पर व्यवस्थित होती है। ठीक है, कहाँ होती है? दोहरी अधर रज्जु पर व्यवस्थित होती हैं। ठीक है, और क्या करती हैं ये जो कोशिकाएं हैं, ये आपस में इकट्ठे होकर क्या करती हैं, एक प्रकार से गुच्छिका का निर्माण करती हैं। यह कोशिकाएं आपस में एकत्रित होकर गुच्छिका का निर्माण करती हैं। क्या करती हैं बेटा? गुच्छिका का निर्माण करती है। शायद मेरे पीछे आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन मैंने लिख दिया है तो नोट्स में आप देख लेना। तो क्या कर रही हैं? गुच्छिका का निर्माण करती हैं। ठीक है, तो इनको हम क्या बोलते हैं भाई? गैंग्लियन बोलते हैं। तो कंप्लीटली क्या बना रही है, एक प्रकार से गुच्छिका का निर्माण करें, इनकी गैंग्लियन बनाती है। देखो आप, ठीक, अब देखो आप इस तरह से, तो ये खंड बटे हुए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः, इस सारे, ये देखो आप इस प्रकार से खंड बटे हुए हैं ये पूरे। ठीक, तो ये पृष्ठवाहिका हो गई इसकी, ये पार्श्व हृदय का भाग हो गया। ठीक है, ये आठवां नौवां दसवां बेर की बात कर ली, पार्श्व ग्रसिका ग्रसिकी हृदय का भाग हो गया। ठीक, इस तरह से देखिए। ठीक है, तो ये देखो बाल के समान संरचना है, है ना, हेयर्स के समान ये क्या कर रहे हैं, अग्रपार्श्व जिनको बोलते हैं हम लूप बोलते हैं, ये देखिए। ठीक है, समझ गए मेरी बात को, क्लियर। अब देखो क्या होते हैं, गुच्छिका का निर्माण करते हैं और पृष्ठ सतह पर क्या होता है, इनके प्रमस्तिष्क भी गुच्छिका उपस्थित होती है। क्या होती है? पृष्ठ सतह पर प्रमस्तिष्क गुच्छिका होती है। तो अगर हम पृष्ठ सतह की बात करें तो इसमें एक मिनट रुकिए बच्चों, ठीक है, आगे देखते हैं। इसमें तंत्रिका की बात कर रहे हैं, इसमें पृष्ठ सतह पर क्या होती है, गुच्छिका होती है। ठीक है, अब जो पृष्ठ सतह पर बच्चों में गुच्छिका होती है, इस गुच्छिका को हम क्या बोलते हैं, अगर गुच्छिका की बात करें सेरिब्रल गैंग्लियन बोलते हैं, यानी कि प्रमस्तिष्क गुच्छिका, प्रमस्तिष्क गुच्छिका कहते हैं। ठीक है, क्या बोलते हैं, सेरिब्रल गैंग्लियन बोलते हैं, सेरेब्रल गैंग्लियन।
ठीक है, यानी कि प्रमस्तिष्क गुच्छिका के नाम से इसको हम जानते हैं। आती है बात समझ में? ठीक है बेटा नितेश तिवारी, हम बता तो चुके हैं आपको कि बायोलॉजी यहाँ पर जो है, हम यहाँ पर आ, मैं जो है रोज दो से ढाई घंटे पढ़ाता हूँ, एक दिन में एक बजे और एक रात को नौ बजे। ठीक है, अब तो चलिए क्लियर। तो अब इस प्रकार क्या होता है, इस प्रकार जो है यहाँ पर हम बात करें तंत्रिका का एक वलय बनता है। ठीक है, इसमें इस प्रकार तंत्रिका का एक वलय बनता है। ठीक है, तथा यह प्रमस्तिष्क गुच्छिका व वलय मिलकर क्या करते हैं, मस्तिष्क का निर्माण करते हैं। क्या करते हैं बच्चों? मस्तिष्क का निर्माण करते हैं। किसके मस्तिष्क का? भाई केंचुए के मस्तिष्क का निर्माण करते हैं। यानी कि वलय और प्रमस्तिष्क आपस में मिलकर क्या कर रहे हैं, इसके माइंड को, इसके मस्तिष्क को डेवलप करते हैं। आई बात समझ में? ठीक है, चलो क्लियर यहां तक सबको? कोई डाउट तो बता दो, कुछ पूछना हो तो बता दो फटाफट से, जल्दी टाइम मत खराब करना बस। ठीक है, चलो अब देखो इनमें क्या होते हैं, इनमें मुख्य बात करें तो आंखों का अभाव होता है, इनमें आंखों का अभाव होता है, परंतु इनमें कुछ रिसेप्टर्स, ठीक है, यानी कि किसकी बात कर रहे हैं भाई, ग्राही पाए जाते हैं, है ना, जैसे रसायन ग्राही यानी कि केमिकल रिसेप्टर्स, केमिकल रिसेप्टर्स। ठीक है, तो ये जो केमिकल रिसेप्टर्स होते हैं एक तरह से रसायन संवेदी अंग बोल देते हैं इनको, रसायन ग्राही या रसायन संवेदी अंग, रसायन संवेदी अंग। तो ये क्या करते हैं, इनको ज्ञान करवाते हैं, बोध करवाते हैं। किसका भाई? प्रकाश का, ठीक है ना, रासायनिक उद्दीपनों का। यह इन्हें प्रकाश व रासायनिक उद्दीपनों व स्पर्श का बोध करवाते हैं। बोध यानी कि ज्ञान करवाते हैं।
समझ रहे हो आप भाई? भाई जैसे छुई मुई की पत्ती होती है, हैं, तो छुई मुई की पत्ती में भी क्या होते हैं, कुछ ग्राही होते हैं, रिसेप्टर्स होते हैं, जिसे छूते हैं तो क्या करती हैं, वो सिमट जाती है। तो आप कभी क्या करेंगे, कभी आपने केंचुए को छुआ, जिसे आपने केंचुए को छुआ, भाई आंखें तो है नहीं, तो उस पर क्या होते हैं, जो उसकी त्वचा का भाग होता है, अधोचर्म की बात कर रहे हैं, उपत्वचा की बात कर रहे हैं, इस पर क्या होते हैं, कुछ रासायनिक उद्दीपन जो हैं इस पर उपस्थित होते हैं। जैसे आपने हाथ लगाया या प्रकाश इन पर आया तो क्या करते हैं, ये अपने आप में एक्टिविटी शो करते हैं, अपने क्रियाकलाप को दिखाते हैं, सिकुड़ जाएंगे या थोड़े से अड़ जाएंगे, इस प्रकार से। तो रासायनिक उद्दीपनों व स्पर्श का क्या करते हैं, इनको बोध प्राप्त होता है, किसके द्वारा, रसायन ग्राहियों के द्वारा। आई बात समझ में, क्लियर है बेटा? है जी, आगे समझ में? चलो, और उसी के हिसाब से क्या करते हैं, अपनी प्रतिक्रिया देते हैं। उसी प्रकार यह, उसी प्रकार, एक सेकंड बच्चों, यह अपनी अपनी प्रतिक्रिया देते हैं। ठीक है, आ गई बात समझ में, क्लियर है बच्चों? चलिए अगली बात करें किसके बारे में, भाई हमने रिसेप्टर्स के बारे में बात कर ली, अब हम किसकी बात करेंगे भाई, इसमें केंचुए कैसे होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं। केंचुए क्या होते हैं, हर्माफ्रोडाइट होते हैं। अब कौन बताएगा मुझे भाई हर्माफ्रोडाइट का मतलब क्या होता है, जल्दी से जवाब दीजिए। वेरी गुड आफ्टरनून बेटा पुष्कल, हेलो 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 बेटा, रेगुलर क्लासेस लेंगे, टेंशन ना लीजिए अब, ठीक है। जल्दी से बताओ मुझे हर्माफ्रोडाइट का मतलब क्या होता है, जल्दी से दो भाई, क्या होता है हर्माफ्रोडाइट? अरे बच्चों बताया तो था भाई, उभयलिंगी है जी, क्या होते हैं, उभयलिंगी। वेल गुड, बिल्कुल बिल्कुल काजल पटेल बेटा, वेरी गुड। केवल काजल के अलावा कोई आंसर नहीं दे रहा, ऐसा क्यों, समझ में नहीं आ रहा क्या यार? इतना तो खुल के बता दिया, रटवा दिया क्या है, रटवा दिया क्या? नहीं रटवाया ना, समझाया तो है ना बेटा। देखो खंडों के बारे में समझ लोगे ना सब कुछ समझ में आ जाएगा, और होता कुछ भी नहीं है भैया। हमको पता है हमारी बॉडी के अंदर भी क्या है, मुख से लेकर कहाँ तक, एनस तक का भाग है ना, तो भाई मुख होगा, ठीक है ना। मुख के बाद हमारे अंदर तो क्या है भाई, एडवांस करेक्टर है, लेकिन इसके अंदर क्या है, इसके अंदर मुख है, तो मुख के ऊपर के भाग की हम बात करें तो यहाँ पे क्या है, कुछ जो भाग होते हैं वो वलन के द्वारा ढके हुए रहते हैं, इनमें रिंग उपस्थित होती है, ठीक है ना। जो वलय के द्वारा ढके रहते हैं, पेरियोस्टियम, जिसको हमने क्या बोला था, प्रोस्टोमियम, प्रोसोमियम बोला था, ठीक है। तो प्रोस्टोमियम के द्वारा क्या होते हैं, ये दीवार में, क्षमा कीजिएगा, जमीन में छेद करके निकलते हैं।
ठीक है ना, है ना। तो इस प्रकार से आप याद होगा। फिर क्या होता है, ग्रसिका का भाग हो गया, पहला खंड में मुख आ गया पहले से, फिर दूसरे तीसरे खंड में ग्रसिका आ गई, फिर ग्रसिका से क्या हो गई, चौथे से पांचवें खंड की बात करें ग्रसनी आ गई, फिर पांचवें से नौवें खंड के अंदर हम बात करें यहाँ पे क्या आमाशय का भाग आ गया, फिर आमाशय के बाद आंत्र आ गई। तो इस प्रकार से आंत्र क्या होती है, पूरे संपूर्ण खंडों तक बटी हुई होती है, इसी की हमने बात करी, ठीक है। चलो तो केचुए कैसे भाई हर्माफ्रोडाइट होते हैं और उभयलिंगी हो जाते हैं। सर टाइप करने में टाइम लगता है, अच्छा बेटा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ठीक है। तो हर्माफ्रोडाइट होते हैं, उभयलिंगी होते हैं, क्लियर है। चलो अब देखो इनमें क्या होता है, नर व मादा में वृषण व अंडाशय दोनों उपस्थित होते हैं। नर व मादा में वृषण व अंडाशय दोनों उपस्थित होते हैं, ठीक है। ये आपको पता है भाई हर्माफ्रोडाइट होंगे तो इनका कैरेक्टर क्या होगा बच्चों, यहाँ पर एडवांस हो जाता है, ठीक है। आई बात समझ में, चलो क्लियर है। चलो अब दसवें नौवें खंड में क्या होते हैं, यहाँ पे हमने बात करी थी दसवें व हम किसकी बात करें, ग्यारहवें खंड में क्या होते हैं यहाँ पे, दसवें ग्यारहवें खंड में दो जोड़ी वृषण, दो जोड़ी वृषण। वह क्या बात करी थी हमने, बताइए मुझे, शुक्रवाहिका, शुक्रवाहिका अठारहवें खंड में पाई जाती है, पाई जाती है। माता के, मादा के एकल जनन छिद्र की बात करी थी, कौन से खंड में था, चौदहवें खंड में था, ठीक है ना। फिर हमने किसकी बात करी थी, नर के जनन छिद्र की बात करी थी, किसमें भैया, अट्ठारहवें खंड की बात करी थी। याद करिए चार का गैप था। चौदहवें खंड में माँ का, मादा का एकल जनन छिद्र था, जबकि अट्ठारहवें खंड में किसकी बात करी थी हमने, नर के जनन छिद्र की। तो इसीलिए शुक्रवाहिका कहाँ पर है, अट्ठारहवें खंड में पाई जाती है। जबकि दसवें व ग्यारहवें खंड में क्या होते हैं, दो जोड़ी वृषण कोश, यानी कि किसके लिए भाई, शुक्राणु के निर्माण हेतु मान लो है जी, क्या होते हैं, वृषण इसमें उपस्थित होते हैं। और अठारहवें खंड में क्या होते हैं, शुक्रवाहिका पाई जाती है। आती है बात समझ में, क्लियर है यहां तक है जी, समझ गए? डायग्राम में दिखा रखा है क्या, देख लो, आंत्र अंधनाल, चलो नहीं, ठीक है, ठीक है। तो शुक्रवाहिका इसमें क्या अठारह खंड में पाई जाती है। आती है बात समझ में, क्लियर है। चलो अब इसमें क्या होती हैं, दो जोड़ी सहायक ग्रंथियां होती हैं, दो जोड़ी सहायक ग्रंथियां, ठीक है, सत्रहवें व उन्नीसवें खंड पर पाई जाती हैं, खंड पर पाई जाती हैं, ठीक है। यानी कि किसकी बात करें भाई, प्रोस्टेट की बात कर लें एक प्रकार से, तो सहायक ग्रंथियों की क-, भी गिनती में आती है ना, तो यहाँ पर भी क्या होती है, प्रोस्टेट और शुक्रवाहिनी का जोड़ा बनता है। तो इनमें, इनमें प्रोस्टेट व शुक्रवाहिनी का क्या होता है, जोड़ा होता है। आई बात समझ में? यानी कि शुक्रवाहिनी और प्रोस्टेट का क्या होता है, इसमें जोड़ा होता है, ठीक है। और ये किसमें खुलती है, यह जनन छिद्र के द्वारा बाहर खुलती है, जनन छिद्र के द्वारा बाहर खुलती है। किसके द्वारा खुलती है बच्चों, यह जनन छिद्र के द्वारा बाहर खुलती है। और इसमें क्या होते हैं, छोटे थैलेनुमा संरचना के समान पाई जाती है, छोटे थैलेनुमा, इसमें छोटे थैलेनुमा संरचना पाई जाती है, जिसे हम क्या बोलते हैं, शुक्राणुधानी बोलते हैं। क्या बोलते हैं बेटा, शुक्राणुधानी कहते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, एक तरह से स्पर्म जो है शुक्राणु, उनका संरक्षण होता है, उनका स्टोरेज किया जाता है, ठीक है। और ये संरचना कहाँ पाई जाएगी, अंडाशय शुक्राणु धानी जो है, शुक्राणुधानी पाई जाती है किसमें, अंडाशय के नीचे। यह अंडाशय के नीचे पाई जाती है, नीचे पाई जाती है। आई बात समझ में, ठीक है। फिर क्या होता है भाई, इनके और इनके बीच में दोनों में क्या होती है, मैटिंग होती है। जब मैटिंग होती है तो मैटिंग के दौरान क्या होता है, जो शुक्राणु हैं वो शुक्राणु धानी से इनके अंदर डिलीवर्ड कर दिए जाते हैं मादा के अंदर, ठीक है ना। जब ये इसमें डिलीवर्ड हो जाते हैं तो फिर क्या होता है, यहाँ पे कोकून का निर्माण होता है। कोकून का निर्माण होता है तो उसके बाद क्या होता है, दो से बारह हफ्तों की बात करें, उसमें क्या होता है, यहाँ पे, अ, दो से तीन हफ्तों की, छः चार हफ्तों की बात करें, उसके दौरान क्या होता है, इनके अंदर जो है, अ, इनकी क्रिया पूरी होती है और इनमें जो बच्चे जो निकलना है शुरू हो जाते हैं। आती है बात समझ में, ठीक है, आती है बात समझ में। ये देखो क्या है यहाँ पर, ये देखिए डायग्राम में पूरा दिखा रखा है आपको बच्चों, यहाँ पर ढंग से देखेंगे तो ये देखो ये शुक्रग्राहिका है ऊपरी भाग की तरफ, ये देखिए, ठीक है। वृषण सहित क्या है, वृषण कोच उपस्थित है, ये शुक्रवाहिका यहाँ से जुड़ी हुई है पूरी तरह से, ठीक है, कीप के समान है। ये देखिए शुक्राशय इसके यहाँ पे, ठीक, और ये देखिए कहाँ पर है, ये अंडाशय, तो अंडाशय के ऊपर की तरफ क्या है, यहाँ पर ये उपस्थित होते हैं, ठीक। ये देखिए अंडाशय की क्या बनी हुई है, इसके अंदर ये कीप बनी हुई है और ये अंडवाहिनी और ये स्पर्मेटिक कॉर्ड यानी कि शुक्रवाहिका की बात कर रहे हैं, तो कहाँ जा रही है, ये सीधे प्रोस्टेट ग्रंथि के द्वारा जुड़ी हुई है। देखिए खंडों को देखिए आप यहाँ पर देखिए, नौवें खंड की दसवें खंड की बात करें तो यह आ गया वृषण शुक्रवाहिनी आ गई। ग्यारहवें खंड से लेकर हम कहाँ तक की बात करेंगे बच्चों, यहाँ पे अट्ठारहवें खंड तक, ठीक है, तो चौदहवें खंड के अंदर क्या है, यहाँ पे नर की हमने बात करी थी और अट्ठारहवें खंड में किसकी बात करी, हमने मादा की बात करी थी। इसी प्रकार से जो खंडों में विभाजित होता है। ठीक है, ये देखिए प्रोस्टेटी और वृषण वाहिनियां उपस्थित होती है। ये क्या प्रोस्टेट ग्लैंड है, प्रोस्टेट ग्रंथि उपस्थित है। इसका सिक्रेशन कहाँ मिलता है, इसके सीमन में, अर्थात इसके जो शुक्राणु उनके अंदर मिलता है। ठीक है, तो उससे मिलकर क्या बनता है, एक पूरा जो है सीमन यानी कि वीर्य बन जाता है इस प्रकार से। ये देखिए, और फिर क्या होती है इसमें, ये ओपनिंग ऊपर से होती है, इस प्रकार से ये इसमें जाकर खुलती है। आ गई बात समझ में? दिलीप जोड़िया सर आप पीडीएफ सेंड नहीं करते। बेटा अभी आपको हाथों हाथ पीडीएफ मिलेगी, परेशान ना होइए। और बताइए, ठीक है, यहां तक क्लियर हुआ, सब कुछ क्लियर हुआ? ठीक है, अब इसके बाद क्या है भाई, किसान क्या है, केचुआ क्या है, हमारे किसान का मित्र है। केचुआ किसान का मित्र है, ठीक है ना। क्या करता है भाई, मिट्टी को उपजाऊ बनाता है। ये तो हम छोटी कक्षाओं से जानते हैं, उपजाऊ बनाता है। ठीक है, और क्या बात करें, मछली पकड़ने में भी कार्य में आता है, मछली पकड़ने में भी कार्य में आता है। ठीक है, और मिट्टी को उलटता पलटता है, इसलिए क्या करता है, इसको किसान का मित्र कहते हैं। ये मृदा में खनिज पदार्थों व उर्वरकता को बनाए रखने में सहायता करता है, में सहायता करता है। आई बात समझ में, क्लियर है यहां तक, बताइए। हाँ, तो फ्रेंड्स ऑफ फार्मर, तो यहां पर बेटा हमने क्या करी, संपूर्ण जानकारी ले ली। किसके बारे में भैया, यहां पर केंचुए के बारे में। आई बात समझ में, क्लियर है? ठीक है, चलो तो यहां तक हमने क्या किया बेटा, हमारे इस केंचुए के भाग को पूरा कंप्लीट कर लिया। अब यहां तक किसी को कोई शंका, मन में डाउट हो तो बताओ बेटा। डायग्राम को सिर्फ समझने के तरीके से देखना, इसमें ज़्यादा डीप घुसोगे तो बिल्कुल क्या हो जाओगे, एक तरह से हम बात करें कंफ्यूज हो जाओगे। तो मैंने जो आपको एक एक लाइन लिखाई ना, उस लाइन के हिसाब से आप समझोगे तो बेटा आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा। ठीक है, याद रखना उत्सर्जन तंत्र को हमने इस डायग्राम में लिया है, इसके पहले के जो बिंदु है हमने यहाँ पर लिखे हैं। तो प्रथम खंड मुख का हो गया, तृतीय खंड दूसरा तीसरा मुख गुहा का, चौथा खंड ग्रसनी का, पांचवें सातवें खंड में ग्रसिका पाई जाती है, पांचवें से नौवें खंड में गिजड़ पाई जाती है और नौवें से चौदहवें खंड तक क्या जाती है, आमाशय जाती है। और इन्हीं खंडों के मध्य के बीच में हम बात करें तो यहाँ पर क्या होते हैं कि जो है शुक्रवाहिका भी उपस्थित होती हैं। ठीक है, और हम किसके बाद शुक्रवाहिका अठारहवें खंड पर होती है, क्षमा कीजिएगा।
जो नर के वृषण कोश होते हैं वो उपस्थित होते हैं, पालियां उपस्थित होती हैं, शूक उपस्थित होते हैं, ठीक है। साथ ही साथ हम बात करें चौदहवें खंड पे क्या होता है, मादा एकल जनन छिद्र उपस्थित होता है, ठीक है। और सत्रहवें से उन्नीसवें खंड तक की बात करें तो यहाँ पर क्या होती है, इसमें पूरी जो है शुक्रवाहिका अठारहवें खंड पर उपस्थित होती है और जो कैल्सीफेरस ग्रंथियां हैं वो आमाशय में उपस्थित होती हैं। आई बात समझ में? ठीक है। तो हमने सभी प्रकार से इसको पूरा बेटा कंप्लीटली कवर अप कर लिया है, ठीक ठीक है, आई बात समझ में? चलो, तो इस प्रकार से क्या करते हैं, ये कई प्रकार से जो हैं हम इसमें पूरी जानकारी ले चुके हैं। बाकी कुछ पॉइंट एनसीईआरटी के हैं बेटा, वो आप देख लीजिएगा। हमने पहले पूरी एनसीईआरटी के पॉइंट्स को यहाँ पर ले लिया है, ठीक है ना। तो मेरे हिसाब से कुछ नहीं बचा है अभी तक, है ना, इस प्रकार से। तो चलिए बच्चों फिर तो आज अब तक तो आज के इस लेक्चर में हमने किसको कंप्लीट कर लिया, आज के इस लेक्चर में जो है हमने कंप्लीटली कवर अप किया है बेटा यहाँ पर आ, हमारे केंचुए को, ठीक है, अर्थवॉर्म को, अर्थवॉर्म को। तो अर्थवॉर्म के बाद अब हम नेक्स्ट किसकी बात करेंगे बेटा, हम बात करेंगे तिलचट्टे की, यानी कि कॉकरोच की बात करेंगे, ठीक है, जो क्या है अपने आप में बहुत महत्वपूर्ण है, तो उसको हम बहुत ध्यानपूर्वक और अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है बच्चों। तो यहां तक की बात समझ में आती है, ठीक है, क्लियर है? हाँ बिल्कुल बेटा, बाहर चौदह से से बाहर निकलता है, ठीक है। कितने चिढ़ देता है एक बार में चाइल्ड? बेटा चाइल्ड लगभग मान के चलो आप दो से बारह, मतलब संख्या नहीं कह सकते, संख्या का बेटा थोड़ा सा मुझे भी आइडिया कम है, ठीक है, आपके एनसीईआरटी में शायद गिवन है, है ना, तो अब एक बार देख लेना। हाँ, इसके बाद बेटा हम कॉकरोच को स्टार्ट करेंगे बिल्कुल क्लियरली, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा और कोई डाउट, कुछ समझ में नहीं आया तो बता दो, क्लियर है सब कुछ यहाँ पे, है ना बेटा। अपनी स्ट्रेंथ को तो बढ़वाओ, हैं, स्ट्रेंथ को तो बढ़ाओ, क्लियर है। तो ये मैसेज सर्कुलेट करना, क्लियर करना। चलिए तो फिर आज के लेक्चर में हम क्या करते हैं बच्चों, बस इतना ही कवर अप करते हैं। मिलते हैं शाम के लेक्चर में नौ बजे, जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा। और हम शुरुआत करेंगे किसकी, हम शुरुआत करेंगे कॉकरोच की, ठीक है। तो एक बार फिर से मेरे सभी प्यारे बच्चों को मेरा प्यार भरा क्या नमस्कार, साथ ही साथ आपको नव वर्ष की और आपके परिवार को भी नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। आप अपने जीवन में बहुत सफल हों, जो भी आप इच्छा रखते हैं इस नव वर्ष से वो आपकी संपूर्ण इच्छाएं पूरी हो जाएं, आप अपने लक्ष्य को प्राप्त कर पाएं, अपने हर एक मकसद में आप कामयाब हों और एक अच्छे युवा बने, एक अच्छे नागरिक बने, ताकि भारत का नाम रोशन करें, संसार में संपूर्ण संसार में हम भारतीय आगे बढ़कर दिखाएं। ठीक है बच्चों, क्लियर है यहाँ तक? चलिए, Ankit Sharma happy new year बेटा, happy new year. Divyanshi Verma thanks बेटा। चलो ठीक है, तो यहाँ पर क्लियर हो गया सबको, कोई डाउट किसी प्रकार का नहीं है ना? चलिए बच्चों, तो फिर आज का सेशन हम क्या करते हैं, आज के सेशन को हम यहीं पर विराम देते हैं। मिलते हैं हमारी रात की नौ बजे वाली कक्षा में। तब तक के लिए आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।